नमस्कार एंड जय हिंद दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त प्रमोद यादव आप सभी का स्वागत करता हूं defence wallah की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। जैसा कि हम बात कर रहे थे Algebra की, तो आज मैं Algebra का पार्ट फोर लेकर आया हूं। अगर अभी तक आपने प्रीवियस लेसन नहीं देखे हैं तो प्रीवियस लेसन को जरूर देख लीजिए। और आपके लिए खुशखबरी भी है, खुशखबरी यह है कि cds ने अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अगर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है तो भाई फॉर्म भरना शुरू कर दो अगर तुम एलिजिबल हो, और जुट जाओ तैयारी के लिए, ठीक है। तो भाई शुरू करेंगे। भाई लास्ट क्लास में हमने क्या किए थे, प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस किए थे। आज भी उसी सीरीज को जारी रखेंगे और आज भी हम क्या करने वाले हैं, cds के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस। तो चलिए शुरू करते हैं भाई। तो आज हम बात कर रहे हैं क्या, विगत वर्षों के प्रश्नों की, यानी हम बात कर रहे हैं प्रीवियस ईयर के पेपर्स की। तो हम उन्हीं की बात करेंगे भाई। प्रीवियस ईयर में जो cds ने Algebra में क्वेश्चंस पूछे हैं उनकी ही बात की जाएगी। तो चलिए पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे आ चुका है, इसको करने की हम क्या करेंगे, कोशिश करेंगे। देखो क्वेश्चन क्या है हमारे पास, लिखा हुआ है x square is equal to seventeen x plus y, और ये मेरे पास एक इक्वेशन देख रखी है, दूसरी इक्वेशन दे रखी है y square is equal to x plus seventeen y. और हमें फाइंड आउट क्या करना है, we have to find out under root में x square plus y square plus one, we have to find it. हमको ये फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करें, पहले हम क्या कर लेते हैं, इसका स्क्वायर कर लेते हैं, और हम क्या कर लेते हैं, इसका भी स्क्वायर कर लेते हैं। जब हम ऐसा करेंगे तो मेरे पास क्या बनेगा, x की पावर फोर is equal to मेरे पास कितना बन गया भाई, देखो भाई ध्यान देना, ये मेरे पास क्या बन जाएगा, देखो दोनों साइड का स्क्वायर करेंगे ना ऐसे, ठीक है, ऐसे। अब यहां पे अगर मैं करूंगा तो मेरे पास आ गया two eighty nine x square plus y square, <coughs> सत्रह दूनी चौंतीस, ठीक है ना, चौंतीस एक्स वाई। इसी तरह अगर मैं इसको करूंगा तो ये मेरे पास क्या आएगा भाई, ये मेरे पास आएगा y की पावर फोर is equal to मेरे पास आएगा क्या, टू एटी एक्स स्क्वायर आएगा पहले, फिर मेरे पास क्या आएगा two eighty nine y square plus मेरे पास क्या आएगा थर्टी फोर एक्स वाई। बात समझ में आई। अब ये मेरे पास बन चुका है, मैं क्या करूंगा, ये इसको मैं इक्वेशन वन कंसीडर कर लेता हूं, इसको मैं इक्वेशन टू कंसीडर कर लेता हूं। मैं क्या करूंगा, इसको सब्ट्रैक्ट करूंगा। अब मैंने इसको क्या किया, सब्ट्रैक्ट किया। जब मैं ऐसा करता हूं तो ये मेरे पास क्या बनता है, x की पावर फोर माइनस y की पावर फोर, टू एटी नाइन में से गया तो मेरे पास हो गया टू एटी एट का एक्स स्क्वायर, ठीक है। ऐसे यहां पे मैं बात करूं तो मेरे पास क्या बचेगा, माइनस का टू एटी एट वाई स्क्वायर। ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, कैंसल आउट हो चुका है। यहां पर अगर मैं बात करूं तो ये मैं इसको लिख सकता हूं एक्स स्क्वायर का whole square minus y square का होल स्क्वायर। यहां से मैंने क्या कॉमन लिया, टू एटी एट कॉमन लिया, और ये मेरे पास क्या बचा, x square minus y square. अब देखो यहां पे मेरे पास a square minus b square का फॉर्मूला बन रहा है, जो कि मेरे पास बनेगा क्या, X square plus y square एक ब्रैकेट में और x square minus y square एक ब्रैकेट में, और ये किसके बराबर है? 288 ब्रैकेट में x square minus y square. तो ये से ये मेरे पास हो गया कैंसिल आउट, मेरे पास क्या बचा? X square plus y square is equal to two eighty eight. Clear है? मुझे चाहिए क्या? X square plus y square plus one, तो मैं क्या करूंगा, दोनों तरफ वन ऐड कर दूंगा, तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, ये 289। तो हमें इसका क्या चाहिए, अंडर रूट चाहिए, तो हम क्या कर देंगे, अंडर रूट कर देंगे, क्या आ जाएगा हमारे पास 17, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात? ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर क्या है, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। What is the condition that the roots of equation are in the ratio C ratio one, ठीक है ना, रूट्स की बात की गई है, तो अगर मैंने बोला इसका एक रूट मैंने बोल दिया सी ए है, ऐसे मैं बोलता हूं सी एम ले लेता हूं, और दूसरा क्या हो जाएगा मेरे पास, एम हो जाएगा, है ना। एक को अगर मैंने सी एम लिया तो दूसरा मेरे पास क्या आएगा, एम आएगा। तो अगर मैं सम ऑफ रूट्स की बात करूंगा तो सी एम प्लस एम क्या होगा, माइनस बी अपॉन ए होगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और यानी ये क्या हो गया, three M, sorry three M क्यों होगा, एम कॉमन लेंगे तो बचेगा C plus one is equal to minus B upon A. और मैं क्या कर सकता हूँ, सी एम इंटू एम किसके बराबर होगा भाई बताओ, सी अपॉन ए के बराबर होगा। तो यहां से अगर मैं बात करूं तो सी से सी मेरे पास कैंसिल आउट हो गया और मेरे पास एम स्क्वायर आ गया किसके बराबर, वन अपॉन ए के। इतनी बात समझ में आई? I hope इतनी बात समझ में आई होगी। अगर मैं इस वाली इक्वेशन का होल स्क्वायर कर देता हूं तो मेरे पास क्या बनेगा, m square c plus one का whole square is equal to b square upon में ए स्क्वायर। और एम स्क्वायर की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉन ए। तो मेरे पास क्या बन गया, सी प्लस वन का होल स्क्वायर अपॉन में क्या आ जाएगा भाई, ध्यान देना, एम स्क्वायर की जगह मैं क्या लिख दूंगा, वन अपॉन ए, तो ये नीचे ए आ गया, ये हो गया बी स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर, ये से ये कैंसिल आउट हो गया, तो बी स्क्वायर जो आ गया वो मेरे पास क्या आ गया, ए सी प्लस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। क्या बन गया मेरे पास, a b square is equal to आ गया मेरे पास ए सी प्लस वन का होल स्क्वायर, जो कि ऑप्शन नंबर ए आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या आ गया, option number A is correct here. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री लिखा हुआ है the sum of the roots of the equation is zero, ठीक है ना, then what is the difference of the roots, ठीक है। तो सबसे पहली चीज तो the sum of the roots of the equation is zero. तो अगर मैं बात करूं, ये मेरे पास लिखा हुआ है क्या, एक्स स्क्वायर माइनस, मैं बोलूंगा यहाँ पे मैं माइनस कॉमन ले लूं तो ये बचेगा के स्क्वायर, मेरे पास बचेगा माइनस का थर्टी के प्लस मेरे पास बचेगा वन सिक्सटी वन और मैंने एक्स कॉमन लिया, ठीक है, minus sixty four is equal to zero. इतनी बात क्लियर है? I hope इतनी बात क्लियर है। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखी किस फॉर्मेट में जाती है, क्या होता है भाई, x square minus sum of roots, क्या होता है, sum of roots एक ब्रैकेट में प्लस क्या होता है मेरे पास, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, यही तो होता है मेरे पास। अब बोला है सम ऑफ रूट्स किसके बराबर है, जीरो, मतलब कोफिशिएंट ऑफ एक्स किसके बराबर होगा, जीरो के। जब कोफिशिएंट ऑफ एक्स बराबर जीरो है तो ये हो जाएगा x square minus sixty four बराबर जीरो, तो एक्स बरा स्क्वायर बराबर आ गया सिक्सटी फोर, मतलब एक्स की दो वैल्यू आई मेरे पास, क्या क्या, एक तो आठ है, एक तो मेरे पास क्या आ गई माइनस आठ। तो हमसे पूछा है डिफरेंस ऑफ रूट पूछा है, क्या पूछा है, डिफरेंस ऑफ रूट्स, ठीक है ना, डिफरेंस ऑफ रूट, ठीक है। तो अगर मैं डिफरेंस ऑफ रूट की बात करूंगा तो क्या आएगा, एट माइनस माइनस एट, जो कि मेरे पास किसकी इक्विवेलेंट आ जाएगा, सिक्सटीन के इक्विवेलेंट आ जाएगा। मतलब यहां से आपसे पूछा क्या गया था, डिफरेंस ऑफ रूट, तो डिफरेंस ऑफ रूट कितना निकल के आ गया मेरे पास, ऑप्शन नंबर बी। कितना आ गया, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। और कभी भी एक चीज याद रखना, अगर डिफरेंस ऑफ रूट कहीं पे भी, सॉरी सम ऑफ रूट्स कहीं पे भी जीरो है तो इसका क्या मतलब है, जो मेरे पास रूट्स होंगे वो इक्वल होंगे, बट साइन चेंज होगा, साइन उनका अलग होगा। क्लियर है? अगर एक रूट ए है तो दूसरा बट ऑब्वियस सी बात है माइनस ए होगा। ये चीज जहन में बैठा के रखना, ठीक है। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर है। चलो बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर, देखो क्या लिखा हुआ है, if alpha and beta are the roots of the quadratic equation this, then what is the value of alpha minus beta. जो भी हमने सीखा है वो है अल्फा है बीटा है, ऐसा नहीं है। सुनो, लिखा हुआ है, लिखा हुआ है alpha and beta are the roots of the quadratic equation. तो यहां पे मेरे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या है, x square alpha x plus beta is equal to zero है मेरे पास। तो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, माइनस बी अपॉन ए, यानी माइनस अल्फा, ठीक है ना। तो मेरे पास क्या आ गया भाई, two alpha is equal to मेरे पास क्या आ गया भाई, माइनस का बीटा, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। उसके बाद मेरे पास क्या दे रखा है, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की बात करूंगा तो अल्फा इंटू बीटा मेरे पास क्या होगा, सी अपॉन ए, तो ये हो गया बीटा। तो अल्फा मेरे पास कितना आ गया, वन। अगर मेरे पास अल्फा वन आ गया है तो बीटा मेरे पास कितना हो जाएगा भाई, माइनस का टू। यहां पे हमने वन रखा तो हो गया <coughs> माइनस का टू। तो आपसे पूछा क्या है, जो भी हमने सीखा है वो अल्फा है बीटा है, <laughs> अल्फा माइनस बीटा पूछा है। तो अल्फा यहां पर हमारे पास क्या है, वन, बीटा हमने कितना निकाला है, माइनस का टू। तो ये हो गया मेरे पास माइनस माइनस प्लस, यानी वन प्लस टू कितना आ गया मेरे पास, थ्री आ गया। कितना आ गया, थ्री, यानी कि option number, option number B is correct here. Option number B हमारा यहां पर हो गया है करेक्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लिखा हुआ है how many quadratic equation have the sum of their roots equal to product of their roots, ठीक है। तो अब एक मेरी बात को ध्यान से सुनना। अगर मैं आपसे बात करूं, मेरे पास जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है वो क्या होती है, x square minus sum of roots, क्या होता है, minus sum of roots into x plus मेरे पास क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ठीक है।
ठीक है, यही तो होता है। अब आपसे क्या बोला है, how many quadratic equation have the sum of their roots equal to the product of their roots. तो यहां पर कुछ भी हो सकता है, यहां पर आप x रखोगे तो भी मेरे पास इक्वेशन, वन रखोगे तब भी मेरे पास इक्वेशन बनेगी, यहां पर अगर आप टू रखोगे तो भी मेरे पास इक्वेशन बनेगी, यहां पर अगर आप यहां पे टू रख दो भाई, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स कुछ भी रख दो, ठीक है ना, सम ऑफ रूट्स अगर प्रोडक्ट ऑफ रूट के बराबर है तो कोई भी इक्वेशन बनेगी भाई। तो देयर इज इन्फिनिटी सॉल्यूशंस, क्या इन्फिनिटी, ठीक, कई सारे हो सकते हैं, तो नो वरीज। कितना आंसर आएगा आपके पास, ऑप्शन नंबर डी हमारा यहां पर हो गया करेक्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा हुआ है क्या, the equation x square plus p x plus q is equal to zero has roots equal to p and q, where q is not equal to zero, then what is the value of p and q respectively. ठीक है ना, मेरे पास इक्वेशन क्या है, x square plus p x plus q is equal to zero, इसके रूट्स दे रखे हैं क्या, ठीक है, p and q, तो p प्लस क्यू मेरे पास क्या होगा, माइनस बी अपॉन ए यानी माइनस पी, तो टू पी is equal to कितना आ गया मेरे पास, माइनस का क्यू, और p इंटू क्यू मेरे पास क्या हो जाएगा भाई, माइनस ये क्यू हो गया, तो p जो मेरे पास आ गया वो किसके बराबर आ गया, वन। अगर p बराबर मेरे पास वन है तो q क्या हो जाएगा मेरे पास, माइनस का टू, तो जो रूट्स निकल कर आए मेरे पास वो क्या आ गए, वन कॉमा माइनस टू। क्या आ गया मेरे पास, वन कॉमा माइनस टू, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। यहां पर क्या है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है मेरे पास ये, अब देखो इसको अगर मैं लिखना चाहूं तो it can be written like this, three की power x plus twenty seven upon three की power x is equals to twelve. ठीक है, इसमें तो कोई इशू नहीं है, आई होप इतनी बात समझ में आ रही होगी। अब हम क्या कर सकते हैं, हम क्या कर लेते हैं, थ्री की पावर एक्स को हमने कंसीडर कर लिया ए, ठीक है, हमने क्या कर लिया, कंसीडर कर लिया ए। अब यहां पर हम करें क्या, तो करें क्या भाई, कर लेंगे जो भी करना होगा। ये हो गया ए प्लस ट्वेंटी सेवन अपॉन में क्या हो गया ए इज इक्वल्स टू आ गया ट्वेल्व। सॉल्व करो तो ये हो गया a square plus twenty seven is equals to मेरे पास आ गया ट्वेल्व ए। तो ये मेरे पास बन गया a square minus twelve a plus twenty seven is equals to zero. अब यहां से हम इस रूट्स निकाल सकते हैं, तो सत्ताईस है तो मेरे पास क्या होता है, नौ तिया सत्ताईस, तो a square minus nine x sorry nine a minus three a plus twenty seven is equals to zero. तो यहाँ से ए, एक बार ए बराबर नौ आ जाएगा और ए बराबर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। क्लियर हुई बात? तो अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, what I am trying to say, ठीक है। तो हमें वैल्यू ऑफ एक्स की निकालनी है, तो यहाँ पर ए की वैल्यू हमने कितनी मानी थी, थ्री एक्स, थ्री एक्स की पावर हो गया नाइन, तो थ्री की power x is equals to हो गया थ्री का पावर स्क्वायर। जब बेस सेम होती है तो पावर आपस में बराबर हो जाती है, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ गई, दो, ठीक है। इसी तरह थ्री एक्स की वैल्यू किसके बराबर है, थ्री, यही बात है ना, ये वन है पावर, तो बेस सेम तो पावर बराबर, तो एक्स बराबर वन, तो एक्स की वैल्यू कितनी भी आ गई वन। तो कहने का मतलब क्या है, वन और टू दोनों होगी, यानी कि यानी कि यानी कि यानी कि option number C is correct, here here here, ठीक है। कैसे हो डियर, चलो आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे है। व्हाट क्वेश्चन सेज, देख लेते हैं बाबू भैया क्या लिखा हुआ है। If p and q are the roots of the equation and p minus q is equals to 1, then what we have to find, we have to find out the value of r। तो भाई देखो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा भाई, रूट्स है तो p plus q, p plus q क्या होता है माइनस बी अपॉन ए, तो ये मेरे पास हो चुका है माइनस ए कितना हो गया 15, तो ये हो गया 15, ठीक है। और p माइनस क्यू मेरे पास कितना है 1, ठीक है। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो टू पी बराबर हो गया मेरे पास 16, तो p बराबर हो गया मेरे पास 8, p बराबर मेरे पास हो गए 8। अब मैं माइनस करूंगा तो q की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, 15 में से एक गया कितना 14, 14 का आधा किया कितना गया 7, तो मेरे पास p बराबर आ गया है 8, q बराबर आ गया है मेरे पास 7। आपसे पूछा क्या गया है वैल्यू ऑफ r, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होता है p into q is equal to क्या होता है <coughs> सी अपॉन आर, तो ये सी अपॉन ए, तो ये हो गया आर, ए की वैल्यू कितनी है 1, तो ये हो गया आठ इंटू सात बराबर आर, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई सत्ती अठी छप्पन आ गई, कितनी आ गई छप्पन, यानी कि 56। Option number B is correct correct correct, option number B हमारा यहां पर हो गया है करेक्ट। क्लियर हुई बात? I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो चलो बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 क्या है देखो मेरे पास लिखा है alpha beta and gamma are the zeros of this equation. देखो ये मेरे पास कैसी इक्वेशन है, क्यूबिक इक्वेशन है, ठीक है ना। क्यूबिक इक्वेशन का मेरे पास सम ऑफ रूट्स मैं बताता हूं क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए, ठीक है ना। Product of sum of roots क्या होगा, ये होता है मेरे पास सी अपॉन ए, और मेरे पास अल्फा बीटा इंटू गामा होता है क्या, माइनस डी अपॉन ए, ठीक है, क्या होता है माइनस डी अपॉन ए। इतनी बात क्लियर हुई, I hope इतनी बात क्लियर हुई। तो हमें इससे कोई लेना देना नहीं है, हमें इन दोनों से लेना देना है बिकॉज हमसे यही पूछा है। तो भाई ध्यान देना, अगर मैं बात करूं यहां पर हमको चाहिए क्या, alpha square plus beta square plus gamma square. तो आप जानते हैं क्या, alpha plus beta plus gamma का होल स्क्वायर क्या होगा भाई, alpha square plus beta square plus gamma square plus twice of alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, ठीक है ना, अल्फा गामा। यार मेरे को गाना ही याद रहा है, जो हमने सीखा है वो अल्फा है बीटा है। चलो यहां तक बात क्लियर हुई। तो alpha plus beta plus gamma कितना है, माइनस बी अपॉन ए, तो ये हो गया माइनस बी अपॉन ए का होल स्क्वायर। ये मेरे पास रहा alpha square plus beta square plus gamma square. अब हमने alpha beta, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha की बात करें तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा 2, ये तो 2 ही रहेगा, ये हो गया सी अपॉन ए। तो ये मेरे पास क्या बन गया भाई, ये बन गया बाबू भैया B square upon A square, और ये आ गया minus two C upon A is equal to alpha square plus beta square plus gamma square. तो अब इसको जब तुम सॉल्व करोगे भैया तो ई कहां निकल के आई है, ई निकल के आई है का, देखो ए स्क्वायर नीचे रहा, बी ऊपर क्या आ गया, बी स्क्वायर, और ये मैंने क्या आ गया टू ए सी। तो हमारे पास जो निकल कर आया वो क्या निकल के आया, B square minus two A C upon में ए स्क्वायर, यानी कि यानी कि यानी कि यानी कि option number D, D for होता होगा कुछ, मेरे को क्या करना, ठीक है। यहां तक बात क्लियर हुई, आई होप इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है। अब मेरे पास किया गया क्या लगा, the minimum value of this expression, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे भाई, मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एक बार इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं। क्या कर देते हैं, डिफरेंशिएट। तो भाई ध्यान देना, डी डी एक्स ऑफ, ध्यान रखना, d d x of x की पावर एन is equal to होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, और d d x of constant term, ठीक है ना, कांस्टेंट क्या होता है, जीरो के बराबर होता है। तो जब कभी भी हमें मिनिमम या मैक्सिमम वैल्यू निकालनी होती है तो हम क्या करते हैं, एक बार इसको डिफरेंशिएट करते हैं। तो इसका डेरिवेटिव निकालो तो क्या हो जाएगा, डी डी एक्स ऑफ क्या, two x square plus five x plus five is equal to zero. तो ये मेरे पास क्या निकल के आएगा, four x plus five is equal to zero. तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस फाइव बाई फोर, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, एक्स की एक्स की वहां पे क्या रखेंगे, माइनस फाइव बाई फोर, तो two into minus five by four का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस मेरे पास क्या आ जाएगा, five into minus five by four plus five, ठीक है। यहां तक बात क्लियर हुई। तो ये मेरे पास जो निकल कर आया भैया, ई का निकल के आया टू इंटू मेरे पास कितना आ गया, पच्चीस बटे सोलह, और ये मेरे पास क्या आएगा भाई, ध्यान देना, माइनस पच्चीस बटे चार प्लस पांच, तो दो से करो कितनी बार में गया आठ, इसमें दो का मल्टीप्लाई कर दो ऊपर नीचे, है ना, तो पच्चीस बटे आठ ये रहा, ठीक है, और ये मेरे पास हो गया पचास बटे चार, पचास बटे आठ, ये मेरे पास कितना रहा पाँच। यहाँ तक बात क्लियर हुई, I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। तो ये हो गया मेरे पास कितना, माइनस का पच्चीस बटे आठ प्लस कितना पाँच, आठ पचे चालीस, तो माइनस पच्चीस कितना हो गया प्लस चालीस अपॉन आठ कितना निकल के आ गया पंद्रह बटे आठ, ठीक है, कितना निकल के आ गया पंद्रह बटे आठ। क्लियर हुई बात। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर हो गया करेक्ट। क्या हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो गया हमारे पास करेक्ट, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। I hope आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो आंसर हमारे पास कितना आ गया पंद्रह बटे आठ। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। या फिर एक फॉर्मूला भी होता है क्या, directly c minus b square upon में फोर ए। तो c मेरे पास कितना है पाँच, माइनस बी कितना है मेरे पास पाँच, तो हो गया पच्चीस, चार दूनी हो गया आठ, आठ पंच चालीस माइनस पच्चीस बटे आठ कर लो, कितना आ गया पंद्रह बटे आठ, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हो, नो इश्यूज। क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो चलो बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे ये रहा।
मेरे पास क्या दे रखा है, a x square plus b x plus c is equal to zero है मेरे पास। क्या दे रखा है, a x square plus b x plus c is equal to zero है। तो हमको इसकी वैल्यू निकालनी है। तो हम इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे भाई, देखो इसका क्या मतलब है भाई, देखो ध्यान देना, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है तो इसको हमें सबसे पहले यही करना होगा। तो इसके रूट्स क्या है भाई, a x square plus b x plus c बराबर जीरो के रूट्स क्या है, अल्फा और बीटा। मतलब अगर कोई इसके रूट्स हैं तो क्या करेंगे, इसको क्या करेंगे, पूरी पूरी तरह से इसको सेटिस्फाई करेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहां पर रखने वाले हैं अल्फा। तो ये मेरे पास आ गया a alpha square plus b alpha plus c is equal to zero. यहां से अगर हमने अल्फा कॉमन लिया तो मेरे पास क्या बचा, ए अल्फा, ठीक है, क्या बचा, a alpha plus b is equal to मेरे पास आ गया माइनस का सी। तो a alpha plus b is equal to आ गया मेरे पास माइनस सी अपॉन अल्फा, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। इसी तरह मैं अगर बीटा रखूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, a beta plus b is equal to minus c upon में क्या आ गया, बीटा। तो हमें क्या करना है, इसके रेसिप्रोकल को सम करना है। तो रेसिप्रोकल का अगर मैं सम करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा भाई, ध्यान देना, तो one upon a alpha plus b plus one upon a beta plus b, मेरे पास क्या आ गया, माइनस मैंने कॉमन लिया, मेरे पास क्या बचा भाई, अल्फा प्लस बीटा अपॉन में क्या बचा, सी। इतनी बात समझ में आई, I hope इतनी बात समझ में आई होगी। और देखो क्या होता है, जो सम ऑफ रूट्स होते हैं वो क्या होते हैं, माइनस बी अपॉन ए। मतलब अगर मैं यहां पे बात करूं अल्फा प्लस बीटा क्या निकाल दोगे, माइनस का बी अपॉन ए निकाल दोगे तुम, ठीक है। तो यहां पर हमने रखा क्या, माइनस, ये माइनस बी अपॉन ए, देखो माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया, कितना आ गया मेरे पास, बी अपॉन में ए सी। कितना निकल के आया, बी अपॉन में ए सी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहां पर हो गया करेक्ट, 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 ठीक है, क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है ना, क्या लिखा हुआ, a quadratic polynomial x square plus b x plus c is such that when it is divided by x, x minus 1 and x plus 1, then the remainders are 3, 6 and 4 respectively, then what is the value of a plus b? ठीक है, चलो तुमसे वैल्यू ऑफ x नहीं पूछी है, आपसे वैल्यू ऑफ क्या पूछी है, a plus b। ठीक है, तो भाई ध्यान दे लो। तो अगर मैं इसको लिखना चाहूं तो it can be written like this, a x plus b को हमने x से डिवाइड किया तो मेरे पास रिमाइंडर कितना बचा, c। बात समझ में आना, देखो यही इक्वेशन है, अगर मैं इसको x से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, c। तो कहने का मतलब क्या है, जब हमने x से डिवाइड करना है तो यहाँ पे रिमाइंडर कितना आ रहा है, c, और यहाँ पे कितना दे रखा है, थ्री, तो c की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री। इतनी बात क्लियर हुई, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब जब हम क्या कर रहे हैं, x माइनस वन की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, x माइनस वन की, मतलब हमने क्या रखना है, x बराबर रखना है वन। तो जब हम वन रखेंगे तो मेरे पास क्या आ जाएगा, a plus b plus c is equal to कितना रिमाइंडर बच रहा है मेरे पास, छः बच रहा है, तो ये किसके बराबर है, छः। अब देखो सी की वैल्यू हमने निकाल ली है कितनी, तीन, तो तीन ये हो गया छः, तो ए प्लस बी बराबर मेरे पास कितना आ गया, छः में से तीन या कितना बचा, तीन, कितना आ गया, तीन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर हो गया करेक्ट। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर हो गया है करेक्ट। क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ठीक है, अब मेरे पास ये निकालना है, तो हमारे पास दे रखा है alpha and beta are the roots of the equation a x square plus b x plus c is equals to zero, then what is the value of expression this. तो इसको अगर मैं आप बात करूं, इसको मैं कैसे फैक्टराइज करूंगा, तो ये होगा alpha beta plus alpha plus beta plus one, ये मेरे पास निकल कर आया है। ठीक है, जब ये मेरे पास निकल कर आया है तो आप जान रहे हैं मेरे पास क्या है, इक्वेशन दे रखी है, तो अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए, और अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, सी अपॉन ए। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। तो अल्फा इंटू बीटा की जगह मैंने रखा सी अपॉन ए, और अल्फा प्लस बीटा की जगह रखा मैंने माइनस बी अपॉन ए, और प्लस हमने कर दिया वन। इतनी बात समझ में आई। तो ये मेरे पास क्या बन चुका है, ये मेरे पास आ जाएगा नीचे ए, और ये मेरे पास आएगा a minus b plus c. क्या आ गया, a minus b plus c upon में ए, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया है करेक्ट। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। लिखा है if the roots of the equation are reciprocal of each other then which of the following is correct. ठीक है, मगर मैंने बोला एक रूट अल्फा है तो दूसरा कितना होगा, one upon alpha. Product of roots की आप जानते हैं क्या बात होती है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होता है मेरे पास, सी अपॉन ए। ठीक है ना, तो यहां पे अगर मैं बोलूं alpha into one upon alpha होगा, सी अपॉन ए, सी कितना है यहां पर आर, ए कितना है पी, तो अल्फा से अल्फा कैंसिल आउट, तो आर बराबर कितना आ गया पी, कितना आ गया आर बराबर पी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्लियर हुई बात, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहां पर हो गया करेक्ट। ठीक है, क्या हो गया करेक्ट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। ठीक है, मेरे पास ये रखा है if k is an integer then x square has. देखो भाई ध्यान देना, सबसे पहली चीज तो यहां पर <clears throat> देखो इसको अगर मैं बात करूं यहां पर तो ये मेरे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। यहां पे क्या बोला गया है कि एक इंटीजर है, तो जब हम यहां पे बात करेंगे तो हम इसके रूट्स निकालेंगे। ठीक है ना, तो रूट्स मेरे पास किस हिसाब से आते हैं भाई, minus b plus minus under root में b square minus four a c upon में क्या टू ए। ठीक है, तो जो भी वैल्यू डिपेंड करती है कि ये इंटीजर है या नहीं है, वो किसके ऊपर डिपेंड करेगी भाई, वो हमारी किसके ऊपर डिपेंड करने वाली है, वो हमारी इसके ऊपर डिपेंड करने वाली है। तो हम क्या करेंगे, b square minus four a c निकाल लेते हैं। तो बी तो है मेरे पास सेवन, ठीक है, बी तो है मेरे पास सेवन, ए है मेरे पास वन और सी मेरे पास कितना है, माइनस का fourteen k square minus seven by eight. तो हम क्या करते हैं, b square minus four a c ही निकालते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, b square minus four a c ही निकालते हैं। तो देखो भाई बी स्क्वायर मेरे पास क्या है, सेवन का स्क्वायर माइनस फोर की बात करेंगे तो फोर हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया इंटू चौदह, और सी की मैं बात करूंगा तो ये मेरे पास कितना दे रखा है, ये सी ही रख रहा हूं मैं, तो एट के स्क्वायर माइनस सेवन अपॉन में कितना गया आठ, चार दूनी आठ, दो सत्ते चौदह, तो मेरे पास कितना गया उनचास प्लस कितना आ गया भाई, देखो सत्ती अट्ठी छप्पन के स्क्वायर माइनस कितना आ गया भाई, ध्यान देना माइनस कितना आ गया उनचास, तो उनचास से उनचास कैंसिल आउट हो गया, कितना आ गया छप्पन के स्क्वायर, कितना आ गया छप्पन के स्क्वायर। तो अगर मैं इसके इसका अंडर रूट निकालूंगा, ठीक है ना, के स्क्वायर का, तो ये मेरे पास क्या आएगा भाई, के बाहर आ जाएगा, और क्या आ सकता है अट्ठी सती छप्पन बोल सकते हैं, है ना, यही तो बोल सकते हैं, अट्ठी सती छप्पन हो सकता है। तो भाई देखो ये मेरे पास क्या आएगा, टू आएगा, चौदह चौको छप्पन हो जाएगा, तो अंडर रूट में क्या आ गया चौदह, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, अंडर रूट फोर्टीन आया, ये मेरे पास कैसा नंबर है, इररेशनल नंबर है, और इररेशनल नंबर में हम कभी भी <laughs> रेशनल जोड़ दो या इररेशनल, वो हमेशा इररेशनल ही होता है। तो हमारे पास जो रूट होंगे वो इंटीग्रल, नो इंटीग्रल रूट हमें मिलेंगे, मतलब हमें इंटीजर में चीजें प्रोवाइड नहीं हो पाएंगी, ठीक है। क्लियर है बात, इतनी बात क्लियर हो गई, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। देखो मेरे पास क्या लिखा है, if the roots of the equations are equal then which of the following is correct. जब इक्वेशन के रूट्स बराबर होते हैं तो मैंने आपको क्या बताया था, b square minus four a c किसके बराबर होता है, जीरो के, या फिर b square is equal to क्या होता है, फोर ए सी, ठीक है। कंपेयर करो यहां पर, तो ए की जगह मेरे पास ये है, बी की जगह ये है और सी की जगह ये है, तो मेरे पास क्या होता है बी स्क्वायर, तो ये मेरे पास हो गया b square c minus a का whole square is equal to four, a की जगह मैं रखूंगा क्या, a into b minus c, और सी की जगह मैं क्या रखूंगा, सी ए माइनस बी। इतनी बात क्लियर हुई, आई होप इतनी बात क्लियर है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो मेरे पास बनेगा बी स्क्वायर, ये मेरे पास बनेगा c square plus a square minus two a c. Clear. यहां पे मैं बात करूंगा तो मेरे पास <coughs> क्या बना, फोर ए सी, ब्रैकेट में बोलो <coughs> मेरे पास बना a b minus b square minus a c plus a b. यही बात हुई ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इसको प्रोडक्ट कर देते हैं भाई, तो मेरे पास हो गया b square c square plus b square a square minus two a c b square, ठीक है ना, क्या हो गया two a b c square a c b square, ये मेरे पास क्या हो गया four a square b c minus ये मेरे पास हो गया क्या four a c b square मैं क्या लिख सकता हूँ, minus four a square c square और मेरे पास क्या बचा, plus four a square b c, ठीक है ना, four a square b c. अब यहां पे हम बात करेंगे आपसे, ये रहा, ये रहा, ये रहा, मैं इसको सबको इस साइड ले आता हूं, तो मेरे पास क्या बनेगा, मैं ऊपर लिख ले रहा हूं, ठीक है, मैं क्या कर रहा हूं, ऊपर लिख ले रहा हूं, कलर ही चेंज कर देता हूं ना, क्या दिक्कत है। तो ये मेरे पास क्या बना बाबू भैया, ये हो गया मेरे पास बी स्क्वायर सी स्क्वायर, ठीक है, plus b square a square, ठीक है, ये माइनस का था, इसको मैं प्लस ले आऊंगा तो four a square c square हो गया मेरे पास, ठीक है, इसमें तो कोई गड़बड़ नहीं है। मेरे पास ऑलरेडी क्या था, minus two a c b square, ठीक है, मेरे पास क्या था, ये माइनस में था, ये इधर आएगा तो प्लस हो गया four a c b square plus four a square, ये तो लिख चुका हूं ना मैं, मेरे पास क्या था four a c b square और मेरे पास क्या है माइनस का ये आ जाएगा, माइनस का four a square b c बराबर किसके आ गया, जीरो के। यही बात है ना, कुछ टर्म छूटा तो नहीं, ये वाला टर्म लिख गया, ये वाला टर्म नहीं लिखा, अभी रुक जाओ, ये वाला टर्म नहीं लिखा तो ये मैं लिख लेता हूँ, तो मेरा मेरे पास क्या हो जाएगा भाई, ध्यान देना, चलो पहले पूरा ही टर्म लिख लेते हैं ना, इतना लिख दिया, माइनस का मेरे पास क्या आएगा four a square b c, ठीक है, मेरे पास प्लस हो जाएगा four a c b square, ठीक है, ये वाला टर्म और रह गया तो minus four a square b c बराबर जीरो, ठीक है ना। तो ये मेरे पास बन गया और ये मेरे पास फॉर्मूला बन रहा है किसका, बी सी है ना, plus a b minus two a c का होल स्क्वायर, क्या बनना है, होल स्क्वायर, और किसके बराबर होगा, जीरो के, ठीक है। अब ये मेरे पास होल स्क्वायर बन गया, मैं इसको क्या लिख लूंगा भाई, ध्यान देना, it can be written like this, B C plus A B is equal to twice of A C. मैं क्या करूंगा, सब में ए बी सी का डिवीजन करूंगा बिकॉज मुझे इस फॉर्मेट में चाहिए, तो मैंने यहाँ पे ए बी सी से डिवाइड किया, यहाँ पे भी क्या किया, ए बी सी से डिवाइड किया, यहाँ पे भी ए बी सी से डिवाइड किया, तो बी सी बी सी कट गया, ए बी ए बी कट गया, ए सी ए सी कट गया, तो one upon A plus one upon C is equal to two upon में बी। मेरे पास क्या निकल के आया, ये निकल कर आया। इतनी बात क्लियर हुई। मेरे पास क्या आ गया, one upon A plus one upon C is equal to two upon B. कौन सा कौन सा कौन सा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर हुई बात, ऑप्शन नंबर सी हमारा यहां पर हो गया है करेक्ट, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 17 लिखा what is the positive value of m for the roots of equation are in the ratio. देखो भाई ध्यान देना, कोई दिक्कत नहीं है, मैं रूट्स क्या मान लूंगा थ्री ए और मैं क्या मान लूंगा टू ए, तो सम ऑफ रूट्स क्या हो जाएगा five a is equal to minus b, तो माइनस एम अपॉन बी कितना है मेरे पास बारह, ठीक है, तो ये कितना हो गया minus m is equal to मेरे पास कितना गया, ऐसे बोल सकते हो a is equal to minus m upon में कितना गया साठ। ये क्लियर है बात। अब अल्फा ये मेरे पास क्या है, सम ऑफ रूट्स है, प्रोडक्ट ऑफ रूट करेंगे तो तीन दूनी छह हो जाएगा ए स्क्वायर, क्या होता है सी अपॉन ए, सी मेरे पास कितना है भाई पांच, पांच बटे बारह, है ना। तो ए स्क्वायर is to मेरे पास क्या आ गया, पाँच बटे साठ, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, इतनी बात क्लियर है, ठीक है, इतनी बात क्लियर। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, मेरे को निकालनी है वैल्यू किसकी, एम की। तो मुझे पता है, तो मैं यहाँ पे इसको क्या लिख सकता हूँ, A square is equal to M square upon में क्या, सिक्सटी का स्क्वायर, यानी सिक्सटी इंटू सिक्सटी। और मैं अब यहाँ से ए स्क्वायर की वैल्यू रखूंगा तो मेरे पास क्या बच जाएगा भाई, बारह छंग बहत्तर होता है, सॉरी शक्तिमान, क्या होता है भाई, बारह छंग होता है बहत्तर, बरोबर, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर की जगह मैं रखूंगा पाँच अपॉन बहत्तर is equal to मेरे पास आ जाएगा एम स्क्वायर अपॉन में कितना आ गया, सिक्सटी इंटू सिक्सटी। क्लियर बात। तो भाई यहाँ पे अगर मैं बोलूँ तो ये मेरे पास क्या बन चुका है, ये मेरे पास बन चुका है फाइव अपॉन फाइव, सॉरी ये मेरे पास है फाइव अपॉन में बहत्तर is equal to M square, ये मेरे पास आ गया छत्तीस सौ, ठीक है ना। अब करेंगे छत्तीस से करोगे सौ, छत्तीस दूनी बहत्तर, दो से करो कितना आ गया पचास, एम स्क्वायर बराबर आ गया मेरे पास पाँच इंटू पाँच इंटू दस, तो एम की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास भाई फाइव रूट टेन, कितना निकल के आ गया फाइव रूट टेन। और हमसे यही पूछा था, एम की वैल्यू ही पूछी थी, और एम की वैल्यू कितनी निकली फाइव रूट टेन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर हो गया है करेक्ट, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एटीन लिखा हुआ है, which of the following one of the two consecutive positive integral the sum of whose square is this. देखो भाई कॉन्जुगेटिव पूछा है और आप थोड़ा सा दिमाग लगाया करो। देखो पंद्रह और सोलह का स्क्वायर करोगे तो पंद्रह का पाँच का स्क्वायर हो गया पाँच, छः का स्क्वायर छत्तीस, छः पच्चीस ग्यारह हो सकता है, ठीक है। तो ये होता है दो सौ पच्चीस कर लो, है ना, और क्या कर लो, सोलह है ना, तो दो सौ छप्पन, छः पाँच ग्यारह हो गया, पाँच दो सात एक आठ, ये तो नहीं होगा, ठीक है ना। बीस है तो आप क्या कर सकते हो, बीस और इक्कीस कर सकते हो, उन्नीस और बीस कर लो, उन्नीस का स्क्वायर प्लस बीस का स्क्वायर, तो उन्नीस का स्क्वायर मेरे पास होता है थ्री सिक्सटी वन, बीस का स्क्वायर होता है चार सौ, जो कि मेरे पास सेवन सिक्सटी वन देता है। तो आंसर आपका कौन सा आएगा, ऑप्शन नंबर बी। खत्म करो यहाँ पे, टाटा बाय बाय भाई। चौबीस पच्चीस तो नहीं होगा एनी how, बीस, because क्या है कि आप तेईस चौबीस भी लोगे तो चौबीस का स्क्वायर ही पाँच सौ छिहत्तर आ रहा है, तेईस का पाँच सौ हो रहा है तो हजार बन जा रहा है, तो हमको तो सात सौ में लेना है, तो चौबीस पच्चीस तो नहीं होने वाला है। पंद्रह और बीस में लेना था तो पंद्रह नहीं हुआ, तो बट ऑब्वियस सी बात है कौन सा होगा, बीस होगा, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ठीक है, लिखा if alpha and beta are the roots of equation then alpha square plus beta square. देखो भाई अब देखो यहां पे मेरे पास क्या आएगा, अल्फा प्लस बीटा मेरे पास क्या, सॉरी अल्फा प्लस बीटा ही है, माइनस पी हो गया, अल्फा इंटू बीटा मेरे पास कितना आ गया क्यू। वे हमको क्या चाहिए, alpha square plus beta square, तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर जो होता है वो किसके बराबर होता है, alpha square plus beta square plus two alpha beta. तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो alpha square plus beta square is equal to alpha plus beta का whole square minus two alpha beta. Clear है, इतनी बात समझ में आई? I hope इतनी बात समझ में आई होगी। अब यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर हम क्या करने वाले हैं वो देखते हैं। तो सबसे पहली चीज तो हमारे पास अल्फा बीटा है कितना, P square minus two alpha beta कितना है टू क्यू, यही आ गया हमारे पास। हर जी में दिमाग लगा रहे हैं, P square minus two Q.
ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है। अब मेरे पास ये दे रखा है, तो सबसे पहली चीज तो मैंने आपको जब मैंने पहला लेक्चर बताया था तो मैंने आपसे कहा था कभी भी इस तरह का फॉर्मेट दिया ना हो ना तो आप x plus one upon x बनाने की कोशिश किया करो, ठीक है। तो ये मेरे पास दे रखा है, ध्यान देना। यहां पर मैं क्या कर सकता हूं, यहां पे मैं x कॉमन ले लेता हूं। जब मैं x कॉमन लूंगा तो मेरे पास क्या बचेगा, bx, ठीक है, minus two a plus b upon x बचेगा। और इसको अगर मैं करूंगा सॉल्व तो ये मेरे पास आएगा x, यहां से b कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा x plus one upon x और माइनस का टू ए, ठीक है। इतनी बात समझ में आई? इतनी बात तो मैंने बता रखी है तुमको, है ना, इतनी बात मैंने तुम्हें बता रखी है। अब मेरी बात को ध्यानपूर्वक सुना, इतनी बात क्लियर हुई। आप देखो यहां पर यह है तो मुझे x plus one upon x निकालना है, तो मैंने आपको बताया था क्या करना होता है भाई, ट्वाइस ऑफ इस वाले नंबर का स्क्वायर यानी a प्लस बी का होल स्क्वायर प्लस इस वाले नंबर का स्क्वायर यानी under root a minus b का होल स्क्वायर अपॉन में कितना बाबू भैया, इतना क्या, under root a plus b का whole square minus under root में ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यही बताया था मैंने। तो मेरे पास हो गया ट्वाइस ऑफ, ये मेरे पास आ गया a plus b plus a minus b, और ये नीचे मेरे पास क्या आ गया, a plus b minus a plus b, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। B से b मेरे पास कैंसिल आउट हो गया, a से a मेरे पास कैंसिल आउट हो गया, तो मेरे पास आ गया two into two a upon में क्या आ गया टू बी, ठीक है। तो टू से टू कैंसिल आउट हो गया तो मेरे पास क्या गया टू ए अपॉन बी। तो x plus one upon x की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, इतनी आ गई। तो इसकी वैल्यू उठा के मैं यहां पे रख दूंगा, तो यहां पे मैं जब रखूंगा तो मेरे पास है x, ये b रहा, यहां पे मैं रखूंगा टू ए अपॉन बी और ये मेरे पास है माइनस का टू ए। तो b से b cancel out, two a से टू ए कैंसिल आउट, तो ये मेरे पास कितना आ गया x इंटू जीरो, यानी कितना आंसर आ गया जीरो। कितना आंसर आ गया मेरे पास जीरो, यानी जेड ई आर ओ, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है? क्लियर हुई बात? आई होप इतनी बात क्लियर हुई है। तो चलो बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे कहां गया, आ गया। लिखा हुआ if one root of this is twice of the another, ठीक है ना, then what is the value of a. चलो बढ़िया, तुमसे वैल्यू ऑफ एक्स नहीं पूछ रहा, ठीक है, तो <laughs> सुन लो, यहां तक बात क्लियर है, ये मेरे पास दे रखा है। अब सुनो मेरी बात, तो अगर मैंने एक रूट को बोला ए, मैं क्या बोल देता हूं, एम बोल देता हूं, तो दूसरा रूट क्या होगा, टू एम, यही तो होगा ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। सम ऑफ रूट्स की बात करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, थ्री एम, क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए, तो minus three a minus one upon में क्या, a square minus five a plus three. इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की मैं बात करूंगा तो प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या हो जाएगा, एम इंटू टू एम, यानी two m square is equal to मेरे पास क्या आएगा भाई बताओ, सी अपॉन ए, यानी टू अपॉन में क्या आएगा, a square minus five a plus कितना थ्री, ठीक है। मैं क्या करूंगा भाई, मैं इसका होल स्क्वायर कर देता हूं, क्या कर देता हूं, होल स्क्वायर कर देता हूं, और सॉरी स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, m square is equal to मेरे पास आएगा थ्री ए माइनस वन का होल स्क्वायर अपॉन में तीन का स्क्वायर हो गया नौ, ये मेरे पास आ जाएगा a square minus five a plus three का होल स्क्वायर, ठीक है।
मैं क्या करूंगा, एम स्क्वायर की वैल्यू यहां पे रख दूंगा, ठीक है। एम स्क्वायर की वैल्यू मैं यहां पे रखूंगा तो ये मेरे पास हो जाएगा twice of three a minus one का होल स्क्वायर, या फिर मैं फॉर्मूला खोल ही देता हूं ना, क्या लिख देता हूं, टू मेरे पास हो गया नाइन ए स्क्वायर प्लस मेरे पास हो गया वन, थ्री टू जा मेरे पास हो गया सिक्स ए, अपॉन में कितना आएगा भाई, अपॉन में मेरे पास क्या रहेगा भाई, nine a square minus five a plus three का होल स्क्वायर किसके बराबर, twice of a square minus five a plus three, ठीक है। टू से तो टू कैंसिल ही आउट हो गया, हम ध्यान ही नहीं दिए कि वहां पे टू लिखा हुआ है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो एक से ये पूरा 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 कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। <coughs> इतनी बात समझ में आई, I hope आपको इतनी बात समझ में आई होगी, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। ये से ये मेरे पास क्या हो गया, पूरा पूरा कैंसिल आउट हो गया। तो यहां से हम सॉल्व करेंगे तो मेरे पास आ गया nine a square plus one minus six a is equal to मेरे पास हो गया नाइन ए स्क्वायर, है ना, यही होगा बात मेरे पास। और नौ पच्चीस हो गया पैंतालीस ए, और यहाँ पे मेरे पास क्या हो गया भाई, बात ध्यान देना, पैंतालीस ए और नौ तिया सत्ताईस प्लस का सत्ताईस, ठीक है। तो नाइन ए स्क्वायर से nine a square cancel out हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं बात करूँ तो ये पैंतालीस है और ये छः है, तो यहाँ पे ले आता हूँ पैंतालीस ए माइनस छः ए is equal to सत्ताईस माइनस एक, तो यहाँ पे छः घटाओगे तो मेरे पास क्या आएगा, thirty nine a is equal to आ जाएगा मेरे पास ट्वेंटी सिक्स। क्या आ गया, थर्टी नाइन ए बराबर मेरे पास आ गया ट्वेंटी सिक्स, ए बराबर मेरे पास क्या आ गया ट्वेंटी सिक्स अपॉन में थर्टी नाइन, तो तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, यानी ए की वैल्यू कितनी आ गई टू बाई थर्ड। कितना आ गया, ए की वैल्यू जो आ गई वो मेरे पास कितनी आ गई टू बाई थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर हो गया है करेक्ट हो गया है। क्या हो गया है, करेक्ट हो गया है। तो चलो बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे रहा क्वेश्चन नंबर टू, सॉरी टू नहीं ट्वेंटी टू, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, if one root of this is double the second root then which of the following is correct. तो <laughs> ये आपको खुद करना है because इस तरह के कई क्वेश्चन मैंने बताए हैं आपको, तो दिस इज योर होमवर्क, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, ठीक है ना। लिखा है if P and Q are the roots of this then which of the following is correct, ठीक है, आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। तो भाई ध्यान देना, P प्लस क्यू क्या हो जाएगा मेरे पास, माइनस बी अपॉन ए यानी माइनस पी, तो टू पी is equal to मेरे पास कितना आ गया, माइनस का क्यू, और मेरे पास क्या आ गया भाई, पी इंटू क्यू किसके बराबर आ गया, क्यू, तो पी बराबर आ गया मेरे पास वन, ठीक है, पी बराबर वन आ गया है मेरे पास, भाई ध्यान देना, पी की वैल्यू कितनी आई है, वन ओनली, ठीक है, पी की वैल्यू क्या आई, वन ओनली, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखा है if alpha and beta are two zeros of the polynomial then what is the quadratic polynomial whose zeros are this and this, ठीक है।
तो सबसे पहली चीज़ तो हमें करना क्या है, हमको क्या करना है, इसको हम लिखना चाहें तो ये हो जाएगा one upon two alpha plus one upon two beta, ठीक है। और इसको अगर तुम सॉल्व करोगे तो ये हो गया मेरे पास वन बाई टू, ये मेरे पास आ गया अल्फा प्लस बीटा अपॉन में अल्फा बीटा। हमें इतना निकालना है, ठीक है ना, हमें वो निकालना है भाई जिसके रूट्स निकालने हैं भाई, ठीक है ना, रूट्स निकालने हैं। तो भाई ध्यान देना, हमें इक्वेशन बतानी है। तो देखो सबसे पहली चीज़ तो अल्फा प्लस बीटा मेरे पास क्या है, ठीक है, अल्फा प्लस बीटा क्या है मेरे पास, तो अल्फा प्लस बीटा क्या है, माइनस बी अपॉन ए, तो ये हो गया पंद्रह बटे पच्चीस, ठीक है ना। तो करोगे कितना आएगा, पाँच तिया पंद्रह पचम पच्चीस, ठीक है। अल्फा इंटू बीटा क्या आएगा, सी अपॉन ए, यानी दो बटे पच्चीस, ठीक है। तो हमें इक्वेशन चाहिए होगी क्या, एक्स स्क्वायर माइनस मेरे को चाहिए होगा क्या भाई, ध्यान देना, ये मेरे पास क्या होगा वन बाई टू, है ना, अल्फा प्लस बीटा अपॉन में अल्फा बीटा और x plus alpha into beta चाहिए होगा, मतलब हमें चाहिए होगा one upon four alpha beta बराबर जीरो। यही मेरे पास क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, जीरो मत लगाओ बिकॉज हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखनी है, ठीक है। तो ये मेरे पास हो गया अल्फा इंटू बीटा मेरे पास क्या है, देखो हम इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं, one by two alpha plus beta मेरे पास क्या है three by five, alpha into beta मेरे पास क्या है टू इंटू ट्वेंटी फाइव, तो हो गया ट्वेंटी फाइव ऊपर चला गया, तो फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, तो मेरे पास हो गया तीन पचे पंद्रह बटे चार, कितना आ गया पंद्रह बटे चार। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, इतनी बात क्लियर है, पंद्रह बटे चार, ठीक है। तो ये मेरे पास हो गया पंद्रह बटे चार, और <clears throat> अल्फा इंटू बीटा की बात करेंगे तो ये मेरे पास है दो बटे पच्चीस, तो यहाँ पे रखो, ये हो गया एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह बटे चार, कितना पंद्रह बटे चार एक्स, ठीक है, प्लस मैं अगर मैं बात करूँ फोर अल्फा इंटू बीटा की बात करेंगे तो पच्चीस ऊपर चला जाएगा, नीचे दो रह जाएगा, तो ये मेरे पास कुछ इस तरह से बनेगा एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह x by four plus twenty five upon में कितना आ गया एट। हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, क्या करेंगे एलसीएम ले लेंगे, तो ध्यान देना यहाँ मेरे पास कितना आ गया एट एक्स स्क्वायर माइनस तीस एक्स प्लस पच्चीस इज इक्वल टू जीरो। ये आएगी मेरे पास क्या quadratic equation, and this is the, यही पूछा है क्वेश्चन में, आंसर क्या आ गया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसके रूट्स क्या होंगे दिस, वो ये है, ठीक है। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। चले चले भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अब मेरे पास ये आ गया है, ओहो राजा जी अंदर से क्वेश्चन आ गया। हाँ देखो क्वेश्चन क्या है, if M N N are the roots of equation this, then equation whose roots are this is. तो सबसे पहली चीज तो ध्यान देना, यहां पर दोनों कैसे रूट्स हैं भाई, ध्यान देना।
यहां पर अगर मैं आपसे बात करूं तो सबसे पहली चीज तो एम एन एन रूट है, ठीक है ना, ठीक है ठीक है ठीक है, और वो इस इक्वेशन के रूट है, ठीक है, किस इक्वेशन के रूट है, इस इक्वेशन के रूट है। तो भाई देखो, या तो इसको <laughs> पूरा पूरा दिमाग पूरा पूरा सॉल्व करो, ठीक है। तो ऐसी इक्वेशन जब भी होती है मेरे पास, उस इक्वेशन के रूट्स हमेशा कैसे होते हैं, नेगेटिव होते हैं, याद रखना। यहाँ पे लिखा नहीं हुआ है, देखो कभी भी इस तरह की इक्वेशन होगी जिसमें सारी चीजें पॉजिटिव है, मतलब एवरीथिंग इज पॉजिटिव, तो वहां पे जो इक्वेशन होती है उसके जो रूट्स होते हैं वो कैसे रूट्स होते हैं, नेगेटिव रूट्स होते हैं, ठीक है, नेगेटिव रूट्स होते हैं ऐसी। तो कहने का मतलब क्या है, जो देखो भाई, जो रूट्स, भाई सिंपल सी चीज है, इसके रूट्स एम और एन है, तो कहने का मतलब क्या है, अगर एम और एन इसके रूट्स हैं तो ये कैसे रूट्स होंगे, नेगेटिव होंगे। तो अगर ये नेगेटिव है तो जो भी इक्वेशन होगी इस फॉर्मेट में उसके भी रूट्स कैसे होंगे, नेगेटिव होंगे। तो नेगेटिव रूट इक्वेशन होने के लिए आपके सारे टर्म्स कैसे होने चाहिए, नेगेटिव। तो ये वाली इक्वेशन और ये वाली इक्वेशन तो कभी नहीं हो सकती। इन दोनों में क्या है, इन दोनों में क्या है, <laughs> दुविधा है कि इन दोनों में से कौन सी इक्वेशन होगी, हमको ये जानना है। अब हम करें तो करें क्या, जाए तो जाए कहां, बोले तो बोले क्या। इस तरह का कभी भी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आएगा तो इस क्वेश्चन को आपको पहले अटेम्प्ट नहीं करना है। इसको कब अटेम्प्ट करना है, जब तुम्हारा पेपर कंप्लीट हो जाए, उसके बाद तुम्हारे पास समय बचे, तो समय बचे तो अब इसे अटेम्प्ट कर लो, ठीक है। क्लियर हुई बात भाई, भैया, बंधु, हमारे प्यारे प्यारे बंधुओं, क्या तुम्हें इतनी बात को समझे? I hope इतनी बात समझ गए होगे। चलो ध्यान देना, यहां तक बात क्लियर हुई, I hope इतनी बात क्लियर हुई है। अब हम देखो वही चीज अपनाई है जो चलते आए हैं। तो सबसे पहली चीज तो हमको चाहिए सम ऑफ रूट्स, तो यानी हमको चाहिए m square plus one upon m plus n square plus one upon में एन। इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो ये मेरे पास हो जाएगा m square n plus n plus मेरे पास हो गया एम एन स्क्वायर प्लस मेरे पास क्या आएगा एम अपॉन में क्या एम एन, ठीक है। अब इधर मैं ले लेता हूं क्या, इसको और इसको ले लूंगा तो मैं यहाँ से एम एन कॉमन लूंगा तो मेरे पास बचेगा एम प्लस एन, और मेरे पास ऑलरेडी क्या है एम प्लस एन ऑलरेडी है, और नीचे मेरे पास क्या है एम एन है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। अब मैं यहां से क्या कॉमन ले लूंगा एम प्लस एन, तो मेरे पास क्या बचा m plus n plus one एक ब्रैकेट में, sorry sorry Shaktimaan, m plus n एक ब्रैकेट में और एम एन प्लस वन एक ब्रैकेट में अपॉन में क्या आ गया एम एन, ठीक है। इतनी बात समझ में आई भाई। इसके लिए तो हमें एक पेज और चाहिए होगा। इतनी बात क्लियर हुई। तो इसका जो सम है वो हमने किस फॉर्मेट में लिख लिया, इस फॉर्मेट में लिख लिया। उसके बाद हम प्रोडक्ट की बात करेंगे तो प्रोडक्ट मेरे पास क्या होगा, m square plus one upon में क्या है एम है ना।
m ही है ना, m है, इनटू मेरे पास क्या होगा, m, sorry Shaktimaan, m square plus one upon में m, ये रहा एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में रहा मेरे पास n square plus one upon में n रहा, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। इसको मैं क्या करूंगा, ध्यान देना, इसको मैं क्या करूंगा, इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो मेरे पास क्या बनेगा, एम स्क्वायर प्लस वन एक ब्रैकेट में, एन स्क्वायर प्लस वन एक ब्रैकेट में, अपॉन में बनेगा मेरे पास एम एन। अब मैं इसका प्रोडक्ट करूंगा तो मेरे पास क्या होगा, एम स्क्वायर एन स्क्वायर, ठीक है, प्लस एम स्क्वायर, ठीक है, प्लस मेरे पास क्या हो गया, n square plus one upon में क्या आ गया, एम एन, ठीक है ना। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक बात क्लियर हुई, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, यहाँ पर हमें चाहिए होगा, मैं इसको और छोटा दूसरा फॉर्मेट बना लेता हूँ। इसको मैं अगर बनाऊं तो इसको मैं क्या बना सकता हूँ भाई, एम स्क्वायर एम एन का होल स्क्वायर तो रहेगा ही रहेगा, प्लस मैं इसको लिख सकता हूँ एम प्लस एन का होल स्क्वायर, ये लिख सकता हूँ एम प्लस एन का whole square minus twice of m n plus one upon में क्या आ गया एम एन। इतनी बात क्लियर हुई, कुछ नहीं, इसको मैंने इसको बस इस फॉर्मेट में लिख लिया है मैंने, ठीक है। अब ध्यान देना, मेरे पास क्या था, m प्लस एन, ठीक है ना, जो कि मेरे पास क्या था minus b upon a, because मेरे पास जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वो क्या है, x square plus b x plus c, यही मेरे पास क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। और इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए इसके रूट्स क्या है, m प्लस एन, तो ये क्या होगा, देखो भाई ध्यान देना, यही तो दे रखा है, देखो यही दे रखा है, तो इसके रूट्स जो होंगे, सम ऑफ रूट्स ये होगा, एम एन क्या होगा मेरे पास, ध्यान देना, सी अपॉन ए होगा, ठीक है। और जब मुझे क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखनी होती है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है, एक्स स्क्वायर होता है मेरे पास, यही होता है ना, x square minus sum of roots, क्या होता है, sum of roots into x plus product of roots, ठीक है, क्या, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ठीक है, ये मेरे पास इक्वेशन होती है। तो अभी हम पहले क्या कर लेते हैं, सम ऑफ रूट्स की बात कर लेते हैं। तो सम ऑफ रूट्स हमने क्या निकाला था, <coughs> इतना निकाला था क्या, m प्लस एन, m प्लस क्या था, n क्या था मेरे पास, माइनस बी अपॉन ए था, ठीक है, एम एन क्या था मेरे पास, c अपॉन ए था, c upon a plus one, और मेरे पास क्या था, एम एन क्या था हमारे पास, c अपॉन ए। इतनी बात क्लियर हो गई। तो ये से ये कैंसिल आउट हो गया, तो मेरे पास क्या बचा, माइनस का बी, मेरे पास बचा c प्लस ए अपॉन में क्या बचा भाई, ए सी, ठीक है। तो यहां पर ये क्या निकल के आ गया, सम ऑफ रूट्स की अगर मैं बात करूं तो सम ऑफ रूट्स मेरे पास क्या आ गया भाई, ध्यान देना, सम ऑफ रूट्स जो निकल के आया भाई, क्या निकल के आया, माइनस का बी, क्या आया, माइनस का बी, ब्रैकेट में मेरे पास क्या आया भाई, c plus a, c plus a upon में ए सी, ठीक है, बात क्लियर हुई। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की बात करेंगे तो ये मेरे पास दे रखा है, एम एन है मेरे पास हो जाएगा c square upon a square हो जाएगा, ठीक है, और एम प्लस एन है तो ये हो जाएगा मेरे पास बी स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर, ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई।
B square upon A square minus two m n यानी twice of c upon a, मेरे पास क्या हो गया प्लस वन अपॉन में क्या हो गया सी अपॉन ए, ठीक है। तो ऊपर अगर मैं बात करूँ तो मेरे पास क्या बन गया c square plus b square, ठीक है, माइनस टू ए सी, ठीक है, क्या बन गया माइनस टू ए सी, और ये मेरे पास क्या आ गया भाई प्लस ए स्क्वायर, ठीक है, अपॉन में एक एक कट गया तो मेरे पास केवल क्या बचा ए सी। इतनी बात क्लियर हुई, ये मेरे पास यहाँ तक बात क्लियर हुई, ठीक है। इसको मैं और कैसे लिख सकता हूँ भाई, a square plus b square minus two a c, तो it can be written like this. ये आपको क्या लिख सकते हो भाई, ए माइनस सी का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर अपॉन में क्या ए सी, ठीक है, या सी माइनस सी जो भी आप बोलेंगे आंसर वही रहेगा। अब यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ रूट्स हमने निकाल लिया है क्या, b square plus a minus c का होल स्क्वायर अपॉन में क्या आ गया a c is equal to zero. अब ए सी कॉमन ले, मतलब ए सी का एलसीएम ले लो तो मेरे पास क्या बन जाएगा, ये मेरे पास बन जाएगा ए सी एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस, इसमें तो एक्स लगाया नहीं तुमने प्रमोद, ये हो जाएगा b c plus a, wait for a minute, यहाँ पे माइनस भी था ना तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे माइनस था तो हमने नहीं लिखा तो वो माइनस लिखेंगे, तो गया प्लस, ठीक है, और मेरे पास हो गया एक्स, तो मेरे पास बचा क्या b square plus a minus c का whole square is equal to zero. या फिर मैं इसको और ब्रेक करना चाहूँ तो ये लिख सकता हूँ ए, देखो इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ, क्या लिख सकता हूँ a c x square plus b c plus a b into x plus b square plus a minus c का होल स्क्वायर। तो ये मेरे पास क्या होगी, ये मेरे पास वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी। इतनी बात क्लियर हो गई, ये मेरे पास वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी। क्लियर है? तो हमारा जो आंसर आया वो आ गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर क्या है, करेक्ट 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 है, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे, यहाँ तक बात क्लियर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो क्या है, देखो भाई ध्यान देना, क्वेश्चन को पढ़ेंगे। लिखा हुआ है in solving a problem one student makes a mistake in the coefficient of the first degree term and obtain minus nine and minus one for the roots, ठीक है, ध्यान देना। उसके बाद क्या लिखा, another student makes a mistake in the constant term of the equation and obtain eight and ten, eight and two as the roots, ठीक है। तो पहले वाले ने मिस्टेक की है तो रूट्स माइनस वन और माइनस नाइन कब आएंगे, जब क्या होगा एक्स प्लस नाइन और एक्स माइनस एक्स प्लस वन की एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, तभी तो ये रूट्स आएंगे। तो ये कौन सी इक्वेशन होगी, ये होगी एक्स स्क्वायर प्लस मेरे पास क्या आ जाएगी टेन एक्स प्लस नाइन बराबर जीरो। इतनी बात क्लियर हो गई, I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी। पहले वाले स्टूडेंट के हिसाब से, और उसने कौन सा टर्म किया गया है mistake, coefficient of the first degree, मतलब ये इसने गड़बड़ करा है, ठीक है ना, मतलब ये चीज नहीं होगी, ठीक है।
दूसरा student another student makes a mistake in the constant term constant term में मिस्टेक करी है and the obtained eight and two as a root तो भाई ध्यान देना एट और टू रूट कब आएँगे? जब मेरे पास क्या होगा, x माइनस एट होगा एक, और एक मेरे पास क्या होगा, x minus two is equal to zero तो मेरे पास हो गया x square minus ten x plus कितना आ गया सिक्सटीन। तो इसने कौन से टर्म में गलती की है? इसने केवल इस वाले टर्म में गलती की है, इसने इस वाले टर्म में गलती की है। तो इसका ये वाला टर्म तो सही है और इसका ये वाला टर्म भी सही है। तो जो इक्वेशन बनेगी वो क्या बनेगी, x square minus ten x और इसका कांस्टेंट वाला टर्म लिखेंगे प्लस नौ, और यही मेरे पास वो क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्या, x square minus ten x plus nine, यानी option number C is correct here. Option number C हमारा यहां पर क्या है, करेक्ट है। ठीक है, क्लियर हुई बात? I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 ये मेरे पास आ रखा है। ठीक है, मेरे पास क्या दे रखा है, which one of the factor of this. ठीक है, कुछ नहीं करना है भाई, ये मेरे पास लिखा हुआ है, मैं इसको लिखूंगा x square plus one upon x square. चौदह का मैंने दो इधर ले लिया, यहां मेरे पास बचा आठ x plus one upon x plus मेरे पास क्या बचा बारह। ये फॉर्मूला बन गया किसका, x plus one upon x का whole square plus eight x plus one upon x plus twelve is equal to zero. ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, इतना थोड़ा सा मुझे गंदा सा लग रहा है, तो मैं क्या करूंगा, ध्यान देना, मैं x plus one upon x को कितना कंसीडर कर लेता हूं, मैं x प्लस को a कंसीडर कर लेता हूं। तो ये मेरे पास हो गया a square plus eight a plus twelve. तो मैं बारह के ऐसे फैक्टर करूं कि मेरे पास कितना आ जाए आठ। तो भाई क्या होगा भाई, छह दूनी बारह, तो a square plus six a plus two a plus twelve is equal to zero. तो ये मेरे पास बन गया ए, ए प्लस सिक्स एक ब्रैकेट में, टू कॉमन लिया तो ए प्लस सिक्स एक ब्रैकेट में, तो यहां से ए बराबर आ गया मेरे पास माइनस का टू, ए बराबर आ गया मेरे पास माइनस का सिक्स। इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? I hope इतनी बात समझ में आ गई होगी। तो कोई दिक्कत नहीं है बाबू भैया, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको ऐसे लिखो। यहां तक बात क्लियर हुई? तो मैं लिखता हूं इसको ए प्लस टू एक ब्रैकेट में और a minus a plus six एक ब्रैकेट में। ये क्या है मेरे पास, इसके फैक्टर है। और ए की जगह मैं क्या लिखूंगा, x plus one upon x plus two और दूसरे ब्रैकेट में x plus one upon x plus six is equal to zero. तो आपको कौन सा दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी दिख रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर क्या हो गया, करेक्ट करेक्ट करेक्ट। ठीक है, क्लियर हुई बात? I hope इतनी बात क्लियर है। Question number twenty eight, this is तो बड़ा आसान है। अगर मैं बात करूँ, ये मेरे पास लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर बराबर इतना है, तो अगर मैं इसको छुपा लूंगा तो ये फिर से एक्स स्क्वायर बन के नहीं आ रहा, तो मैं इसको किस हिसाब से लिखूंगा, एक्स स्क्वायर सिक्स प्लस कितना लिख दूंगा भाई, ध्यान देना, अंडर रूट में एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो मेरे पास क्या हो गया, x square is equal to six plus x, ये क्या बन जाएगा, x square minus x minus six is equal to zero. तो ये मेरे पास क्या आ गया, x square minus three x plus two x minus six बराबर जीरो। तो ये मेरे पास आ गया एक्स माइनस थ्री एक ब्रैकेट में, <coughs> एक्स प्लस टू एक ब्रैकेट में, तो एक्स बराबर आ गया थ्री, कितना आ गया थ्री, ऑप्शन नंबर डी। आसान सा था।
आसान सा था। कितना आंसर आ गया? ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर हो गया, करेक्ट हो गया। क्या हो गया? करेक्ट हो गया। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 <clears throat> ठीक है, लिखा है one of the root of the equation is the square of the other, then which of the following option is correct. ठीक है, ध्यान देना। तो अगर मैंने एक को बोला अल्फा तो दूसरा मेरे पास क्या होगा? अल्फा स्क्वायर होगा। ठीक है, <coughs> तो alpha plus alpha square is equal to क्या हो गया? माइनस बी अपॉन ए, तो ये हो गया बी, ये हो गया alpha one plus alpha is equal to मेरे पास आ गया बी। ठीक है, और मेरे पास क्या है? अल्फा इंटू अल्फा स्क्वायर जो हो जाएगा मेरे पास क्या होगा? सी। तो अल्फा क्यूब मेरे पास आ गया कितना? सी। इतनी बात समझ में आई? तो मैं अल्फा की जगह क्या लिख सकता हूँ? सी की पावर वन बाई थ्री लिख सकता हूँ, आई होप लिख सकता हूँ, <laughs> लिख क्या लिख ही सकता हूँ। तो मेरे पास क्या बन गया भाई? सी की पावर वन बाई थ्री <coughs> एक ब्रैकेट में, और ये मेरे पास आ गया वन प्लस सी की पावर वन बाई थ्री एक ब्रैकेट में, किसके बराबर है? बी। तो वन बाई थ्री दिख रहा है तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे भाई, हमको नॉर्मल बनाना है तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड क्या कर देंगे, क्यूब कर देंगे। दोनों साइड क्यूब कर देंगे तो ये हो जाएगा सी, और ये मेरे पास हो जाएगा वन प्लस सी की पावर का whole cube is equal to B का क्यूब। तो ये मेरे पास हो गया सी, ये मेरे पास हो गया वन, ये मेरे पास हो गया सी, प्लस मेरे पास कितना हो गया थ्री इंटू सी की पावर वन बाई थ्री, और ब्रैकेट में मेरे पास क्या आएगा सी की power one by three plus one एक ब्रैकेट में, और ये मेरे पास आ गया बी का क्यूब। ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है, आई होप इतनी बात क्लियर है। और इतने की वैल्यू किसके बराबर है, बी के, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, बी। तो ये हो गया C one plus C plus three B is equal to मेरे पास है बी क्यूब, या फिर मैं बी क्यूब लिख सकता हूँ क्या, C plus C square plus three B C. देखो कहाँ दिख रहा है, बी क्यूब बराबर दिख रहा है सी क्यूब, अरे भैया सी स्क्वायर है चाचू भैया, हम भी है ना, C plus C square plus three B C, option number A. ठीक है, कितना क्लियर हो गया, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर हो गया, करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई, आगे <coughs> आगे बढ़ेंगे, आगे आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी, ठीक है, the difference in the roots of the equation, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसान सा रूट्स, इसको सॉल्व कीजिए और इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। <coughs> क्या लिखा हुआ है, what is one और रूट ऑफ द इक्वेशन। तो देखो कुछ नहीं करना है इसमें, अगर मैं बात करूं तो मैं इसको क्या करूंगा, ध्यान देना, अगर मैं इसकी बात करूं तो ये मेरे पास किस हिसाब से लिखा हुआ है, तो अगर मैंने इसको बोल दिया under root two x three minus x को मैंने बोल दिया ए, तो ये किसका उस रेसिप्रोकल लिखा है, तो ये मेरे पास लिखा है a minus one upon a बराबर थ्री बाई टू, यही लिखा है ना। अब मैं इसको अगर इस फॉर्मेट में बदलना चाहूँ तो मैं क्या लिख सकता हूँ भाई, ध्यान देना, मैं लिख सकता हूँ क्या, two minus one by two, ऐसे लिखा जा सकता है, थ्री बाई टू को दो दूना चार में से एक गया कितना, तीन बटे दो, तो कोई दिक्कत नहीं, ए की वैल्यू कितनी आ गई दो, ए की वैल्यू दो आ गई। तो आपसे पूछा क्या है, वन रूट बताना है, तो भाई ध्यान देना सिंपल सी चीज़ है। यहाँ पे मेरे पास क्या आ गया, under root two x three minus x is equal to मेरे पास आ गया टू, होल स्क्वायर करो तो आ गया two x minus three minus x बराबर कितना आ गया, टू का स्क्वायर फोर, यही तो होगा ना, टू टू जो फोर, तो ये मेरे पास कितना आ गया x is equal to six minus कितना आ गया टू एक्स, तो थ्री एक्स बराबर आ गया सिक्स, एक्स बराबर आ गया टू, कितना आ गया एक्स बराबर कितना आ गया टू। क्लियर हुई बात, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, ये मेरे पास दे रखा है, if one of the root of equation this is reciprocal of other then which of the following equation. तो प्रोडक्ट ऑफ रूट वाला आप कॉन्सेप्ट लगाइए, आंसर आ जाएगा। क्या लगाइए, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स वाला लगाइए, आंसर आ जाएगा। तो दिस इज योर होमवर्क। क्या है ये, ये भी तुम्हारा क्या है, होमवर्क है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री लिखा हुआ है the quadratic equation whose roots are this. ये भी बहुत सही है, आसान सा है यार। क्वाड्रेटिक इक्वेशन किस तरह से लिख सकते हैं, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta बराबर जीरो। तो भाई रूट्स दे रखे हैं अल्फा प्लस बीटा, तो क्या होगा माइनस का टू, एक्स स्क्वायर माइनस क्या आ गया two x plus alpha into beta कितना गया माइनस का थ्री बराबर जीरो, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर हो गया करेक्ट। क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर है, ठीक है। आगे बढ़े भाई, आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है if one of the roots of equation is seven then what is the value of k. तो भाई कभी भी ऐसा होता है तो हम क्या करेंगे, x की जगह क्या रख देंगे सेवन, सेटिस्फाई करेगा। तो सेवन इंटू सेवन का स्क्वायर हो गया फोर्टी नाइन माइनस पचास इंटू कितना हो गया सात plus k is equal to मेरे पास आ गया जीरो। इतनी बात समझ में आई, इतनी बात क्लियर है। तो अब इसको सब सॉल्व करेंगे तो मेरे पास कितना आ गया, सात कॉमन ले लेंगे तो बचेगा वन, क्या बचेगा माइनस का seven plus k is equal to zero, तो के बराबर आ गया सेवन। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आ गया मेरे पास, if alpha and beta are the roots then what is the value of this. ठीक है, इसकी हमें वैल्यू निकालनी है। इस तरह के हमने कई क्वेश्चन करे हैं, तो मैं तुम्हें क्या बता दे रहा हूँ, इसको कर लो, ऐसे करोगे तो मेरे पास आ जाएगा beta square minus alpha square upon में क्या आएगा अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर का होल स्क्वायर। तो इसको इस तरह से ब्रेक कर लेना, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा माइनस बीटा, ठीक है, अपॉन में अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर का होल स्क्वायर। ये मेरे पास बन चुका है। अब यहाँ से तुम्हें अल्फा प्लस बीटा भी पता है, अल्फा प्लस बीटा मेरे पास क्या है माइनस बी अपॉन ए, और अल्फा इंटू बीटा क्या है हमारे पास सी अपॉन ए है, ठीक है, ये निकाल लेंगे। साथ में मेरे को क्या करना है, अल्फा माइनस बीटा का निकालना है, तो अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर मैं कैसे लिख सकता हूँ, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four alpha beta, ठीक है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अल्फा देखो इसको सॉल्व करोगे तो यही आएगा। तो कहने का मतलब क्या है, you have to find out alpha plus beta अल्फा माइनस बीटा की जगह क्या लिखूंगा मैं, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four alpha beta का अपॉन में कितना, alpha square alpha square beta square का होल स्क्वायर, ठीक है ना। तो अब तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे वैल्यूज रखनी है, वैल्यूज रखोगे तुम्हारे पास आंसर आएगा, और इसका आंसर मुझे चाहिए किसमें, कमेंट सेक्शन में, ठीक है, इसमें चाहिए कमेंट सेक्शन में। क्लियर हुई बात, कुछ नहीं करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास आ गया 36 नंबर, क्वेश्चन नंबर 36 आ चुका है मेरे पास। What are the roots of the quadratic equation is this. इसके हमें क्या निकालने हैं, रूट्स निकालने हैं, ठीक है ना। तो रूट्स निकालना इज नॉट वेरी डिफिकल्ट, आप डायरेक्टली कर सकते हो। ये मेरे पास है क्या, a square b square x, ठीक है, माइनस ये मेरे पास आएगा a square x minus b square x plus one is equal to zero. यहाँ से मैंने ए स्क्वायर एक्स कॉमन ले लिया भाई, क्या किया मैंने, ए स्क्वायर एक्स कॉमन लिया तो बी स्क्वायर माइनस वन बचा। यहाँ से मैंने क्या लिया, sorry b square x minus one बचा, यहाँ से मैंने माइनस वन कॉमन लिया तो मेरे पास है b square x minus one बराबर जीरो। तो एक में मेरे पास आ गया a square x minus one एक ब्रैकेट में, और मेरे पास आ गया b square x minus one एक ब्रैकेट में। तो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन बराबर ये हो गया वन, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी वन अपॉन ए स्क्वायर। इसी तरह एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन अपॉन बी स्क्वायर, ठीक है। तो रूट्स क्या आ गया मेरे पास, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है, इतनी बात समझ में आई, कुछ नहीं था इसमें, कुछ नहीं था, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 37 लिखा हुआ है if alpha and beta are the roots of this then this. क्या यार इतना आसान सा करना है तुम्हें, देखो ध्यान देना। सबसे पहली चीज तो यहाँ पे मेरे पास क्या होगा, अल्फा प्लस बीटा क्या होगा मेरे पास, माइनस बी यानी सिक्स हो गया, अल्फा इंटू बीटा भी कितना आ गया सिक्स, ठीक है। तो तुम्हें क्या करना है, alpha square plus beta square निकालना है और alpha cube plus beta cube निकालना है। तो alpha square plus beta square क्या हो जाएगा मेरे पास भाई, ध्यान देना भाई, छः का स्क्वायर हो गया छत्तीस और छः दूनी हो गया बारह, यानी alpha square plus beta square मेरे पास कितना निकल के आ गया चौबीस, ठीक है। Alpha cube plus beta cube निकालना है मुझे, क्या करना है, अल्फा, तो हम जानते हैं अल्फा प्लस बीटा का होल क्यूब किसके बराबर होता है, alpha cube plus beta cube plus thrice of alpha beta और ब्रैकेट में अल्फा प्लस बीटा, ये होता है मेरे पास। तो अब हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे, अल्फा प्लस बीटा कितना है 216 हो गया, अल्फा प्लस बीटा का क्यूब ही हमें alpha cube plus beta cube ही निकालना है, plus thrice of alpha beta है सिक्स, ये भी कितना है सिक्स, छः छः का छत्तीस, छत्तीस यहाँ कितना हो गया एक सौ आठ, यानी alpha cube plus beta cube जो निकल कर आया वो कितना निकल गया 216 में से 108 घटा देंगे तो आ गया alpha cube plus beta cube किसके बराबर 108 के, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें फाइंड आउट क्या करना है, alpha cube plus beta cube plus alpha square plus beta square plus alpha plus beta, यही तो बात करनी है। तो इतने की वैल्यू है मेरे पास 108, इतने की वैल्यू है मेरे पास कितनी, चौबीस, और इतने की वैल्यू मेरे पास छः, ठीक है। तो मेरे पास कितना हो गया भाई, चौबीस छः तीस, यानी कितना आ गया एक सौ अड़तीस, ठीक है, कितना आ गया एक सौ अड़तीस। दो ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर <laughs> बी करेक्ट है, इसको फोर्टी एट कर लो, ठीक है ना, मिस्टेक हो गई है। क्लियर बात, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर हो गया करेक्ट। क्लियर है, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं, question number thirty eight, if a polynomial equation has rational coefficients and exactly three roots, तो भाई ध्यान देना एग्जैक्टली थ्री रूट्स किसके होंगे, एक क्यूबिक इक्वेशन के होंगे, ठीक है, जो जिसकी पावर क्या होगी, तीन होगी, इक्वल टू थ्री। क्लियर, आगे बढ़ते हैं, इसमें कोई तीर मारने की जरूरत ही नहीं थी, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, the equation whose roots are the twice of the roots, ठीक है। तो भाई ध्यान देना <laughs> अगर ट्वाइस ऑफ रूट है तो सम ऑफ रूट्स भी क्या होगा, डबल हो जाएगा, ठीक है ना। अगर रूट्स मेरे पास डबल है तो सम ऑफ रूट्स भी क्या हो जाएंगे भाई, डबल हो जाएंगे, ठीक है। चलो कर लेते हैं भाई, x square minus two x minus, sorry हाँ sorry Shaktimaan <coughs> sorry Shaktimaan, x square minus two x minus four is equal to zero. अरे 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 ये क्या दे रखा है, ये मेरे पास माइनस होगा, इक्वल का साइन नहीं होगा भाई, ठीक है। तो ये मेरे पास हो गया प्लस का फोर, ठीक है। तो अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो मेरे पास क्या बन गया भाई, ध्यान देना, ये मेरे पास क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर, और ये मेरे पास क्या बन गया two into x plus two का स्क्वायर। ये मेरे पास फॉर्मूला बन गया किसका, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। तो एक्स बराबर मेरे पास क्या है, टू और टू, तो न्यू रूट्स मेरे पास कितने आ जाएंगे भाई, चार। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार, कितनी आ जाएगी, चार। तो जब एक्स की वैल्यू चार आ गई और दूसरे वाले एक्स की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, चार, तो हो गया x square minus four x और फोर फोर जा सिक्सटीन बराबर जीरो, ठीक है। कितना आ गया मेरे पास, ऑप्शन नंबर, ठीक है, कितना आ गया, ऑप्शन नंबर डी आ गया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। देखो क्वेश्चन मेरे पास क्या दे रखा है, what is the condition that the equation x square plus b x plus c is equal to zero where is a is not equal, both the roots are positive. देखो रूट अगर मुझे पॉजिटिव चाहिए तो पॉजिटिव रूट कब आते हैं, जब हमारे पास इक्वेशन कैसी होगी, देखो x माइनस ए और x माइनस बी के फॉर्मेट में होगी, तब हमारे पास क्या होगी, पॉजिटिव रूट्स आएंगे। तो इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो ये होगा x square minus a plus b एक ब्रैकेट में प्लस ए बी, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे ये जो टर्म है ये मेरे पास किसको रिप्रेजेंट करता है, ए को। भाई इसकी तुलना करोगे x square plus b x plus c से, तो ध्यान देना यहाँ पे साइन की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है भाई, साइन की बात हो रही है, ठीक है। साइन की बात हो रही है तो कहने का क्या मतलब है, ये मैं इसका साइन पॉजिटिव है तो पॉजिटिव रखा, इसका साइन क्या है माइनस, तो ये हो गया माइनस बी एक्स, ठीक है। और ये मेरे पास क्या है, सी बराबर जीरो। तो कहने का मतलब क्या है, ए और सी का साइन सेम होना चाहिए, A and C have same sign but opposite to the B, B के अपोजिट होगा तभी मेरे पास जो इक्वेशन होगी वो उसके रूट्स कैसे होंगे, पॉजिटिव होंगे। यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर हो गया है करेक्ट। क्या हो गया है? करेक्ट। क्लियर हुई बात? आई होप इतनी बात क्लियर होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 41, ठीक है। If one root of one root of the equation is 0.5 then what is the value of c। इसमें वैल्यू रख के देखना आंसर आएगा। तो दिस इज योर होमवर्क, मैंने ये बता रखा है, तो this you have to do that, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन मेरे पास क्या रखा है, if alpha and beta are the roots of this then what is the value of alpha की पावर 4 प्लस बीटा की पावर 4। ये भी तुम कर सकते हो भाई, एक बार स्क्वायर करना, दो बार स्क्वायर करना, आंसर आ जाएगा। तो this is also your homework, ठीक है ना, ठीक है, this is also your homework. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ गया, अब देखो इसको मैं बता देता हूं, ठीक है। ये मेरे पास क्या है, 4 की power x minus three into two की power x plus two plus thirty two, ठीक है, ये दे रखा है मेरे पास, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक बात क्लियर है। तो x की पावर 32, देखो ये मेरे पास है 4 की पावर x, ये हो गया मेरे पास 3, इसका मतलब क्या होगा 2 की पावर 2 इंटू 2 की पावर x प्लस 32, ठीक है ना। तो मुझे इसके रूट्स निकालने हैं, तो ये मेरे पास हो गया फोर एक्स, फोर की पावर x, ये मेरे पास हो गया चार तिया बारह इंटू टू की पावर x प्लस 32, या फिर मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ 2 की पावर x की power two minus twelve into two की power x plus thirty two. Now we can say कि 2 की पावर x को मैंने क्या कंसीडर कर लिया, a कंसीडर कर लिया। जब मैंने a कंसीडर कर लिया तो मेरे पास हो गया a स्क्वायर, क्या हो गया a square minus twelve a plus thirty two, clear है। अब हम 32 के ऐसे फैक्टर करें कि मेरे पास क्या है 12, तो आठ चौको बत्तीस होता है, तो ये मेरे पास बना a square minus eight a plus four a, sorry minus minus four a plus thirty two is equal to zero. तो मेरे पास हो गया ए, ए माइनस एट एक ब्रैकेट में, माइनस फोर कॉमन लिया तो ए माइनस एट आ गया। तो ए की यहाँ पे दो वैल्यू निकल कर आई, ए बराबर आ गया 8, ए बराबर आ गया 4। ए को हमने कितना कंसीडर करा है 2 की पावर x, तो 2 की पावर x बराबर है मेरे पास 8, यानी 2 की पावर x बराबर 2 की पावर 3, x की वैल्यू कितनी आ गई 3, ठीक है। एक बार मेरे पास क्या है 2 की पावर x बराबर है कितना 4, तो x की वैल्यू कितनी आ गई 2, तो वैल्यू कितनी आ गई 2,3, यही मेरे पास क्या है x की वैल्यू है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर क्या हो गया करेक्ट हो गया। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर है। तो चलो बढ़ेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ तक बात क्लियर हो गई, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी। तो चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे आ गया है, इसको हम कैसे करेंगे ध्यान देना, ठीक है, इसको हम कैसे करेंगे ध्यान देना। इस तरह का हमने क्वेश्चन किया है लेकिन वहां पे लग गया था लॉजिक, यहाँ पे लगता है कि नहीं वो देख लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, x upon x plus three है अंडर रूट में, हमने इसको क्या कंसीडर कर लिया ए, तो ये मेरे पास क्या बना one upon one minus a, लेकिन ये मेरे पास कितना है माइनस थ्री बाई टू। इसको हम इस तरह से ब्रेक नहीं कर सकते हैं, ठीक है, इसको हम इस तरह से ब्रेक नहीं कर सकते हैं। अगर मैं इसको लिखूंगा भी तो मेरे पास गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसको क्या करेंगे ध्यान देना, हम इसको सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, हो जाएगा a square minus one upon a is equal to minus three by two.
ये मेरे पास हो गया two a square minus two is equal to minus three a, तो ये मेरे पास क्या बना two a square plus three a minus two is equal to zero. Quadratic equation बन गई। अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो दो दूना चार हो गया, तो मेरे पास हो गया टू ए स्क्वायर प्लस चार है ना, तो चार एकम चार भी बोल सकते हैं ना, तो four a minus a minus two is equal to zero. तो टू ए कॉमन लो तो यहाँ बचा क्या a plus two, minus one common लिया तो यहाँ पे बचा a plus two is equal to zero. तो टू ए माइनस वन एक ब्रैकेट में, ए प्लस टू एक ब्रैकेट में, तो यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई टू और ए की वैल्यू कितनी आ गई माइनस का टू, ठीक है, क्या आ गया माइनस का टू। तो कुछ भी रख लो, तो अभी हमने ये लिखा है अंडर रूट एक्स में x plus three is equal to मैंने ले लिया कितना, अ, मैं ले लेता हूँ माइनस टू, या मैं वन बाई टू ले लेता हूँ, ठीक है। मैं बोथ साइड स्क्वायर करूंगा, बोथ साइड स्क्वायर करूंगा तो ये हो गया x, x plus three is equal to मेरे पास आ गया वन बाई टू, तो टू एक्स बराबर कितना आ गया एक्स प्लस थ्री, ठीक है ना, तो एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स बराबर आ गया थ्री। तो एक वैल्यू ये रखने पे आई। अब मैं अगर माइनस टू रखूंगा तो माइनस टू रखने पे क्या आता है भाई, दोनों वैल्यू रख के देखो, जब हम माइनस टू रखेंगे, क्या रखेंगे माइनस टू, तो मेरे पास क्या आ गया भाई, ये हो गया x plus x plus three, minus two का स्क्वायर कितना हो गया फोर, तो मेरे पास कितना गया x is equal to four x है ना, प्लस बारह, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरे पास क्या आ गया भाई माइनस का three x is equal to twelve, तो एक्स बराबर कितना आ गया माइनस का फोर, ठीक है, कितना आ गया माइनस का फोर। यहाँ तक बात क्लियर हुई। तो यहाँ पे ए हमने वन बाई टू निकाला है, ए मेरे पास minus one by minus two है, तो बस देखो इसमें से कौन सा आंसर आपका नन ऑफ दीज। क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी। देखो ये हमने सही किया है, ठीक है, ठीक है, ये मेरे पास रहा ये आ आ आ, ठीक है, माइनस का थ्री इधर आ गया प्लस का, ये माइनस का टू ही रहा, ठीक है, ठीक है। अब इसको जब हमने सॉल्व किया तो मेरे पास क्या हो गया तीन ए चार एकम चार, दो दूना चार हो गया, तो चार एकम चार, तो फोर ए माइनस ए, ठीक है, ठीक है, टू ए हमने कॉमन लिया तो बचा a plus two, minus one common लिया तो ए बराबर मेरे पास वन बाई टू आ गया और ए बराबर आ गया मेरे पास माइनस का टू, ठीक है। और ए अगर मैंने माइनस का टू रखा तो ये माइनस का टू और मेरे पास हो गया वन बाई टू, है ना, यही तो हो गया माइनस माइनस प्लस, तो दो दूना चार प्लस एक बटे दो तो माइनस थ्री बाई टू, सही है, ठीक है, क्लियर हुई बात। तो आंसर क्या है आपके पास नन ऑफ दीज, ठीक है ना, क्या करेंगे नन ऑफ दीज, माइनस दो का स्क्वायर हो गया कितना चार, तो चार एक्स माइनस चार तिया बारह हो गया, ठीक है। अगले क्वेश्चन में बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे ये रहा। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, if the equation has equal roots then which of the following is equal. Equal roots है तो क्या करना होगा तुम्हें, b square minus b square बराबर फोर ए सी कर दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो this is your homework as well, ठीक है ना, this is also your homework, you can do it, I hope you can do it, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
लिखा if one root of the equation is minus one then what is the other root. यार कर लोगे, मुझे पता है तुम कर लोगे, लेकिन मैं ये बता देता हूँ। चलो x बराबर क्या रखना है, माइनस वन, तो मेरे पास हो गया a minus one minus three is equal to zero हो गया, तो ये बराबर आ गया फोर। हम फोर रखेंगे वहाँ पे, तो four x square plus x minus three बराबर जीरो आ गया। चार तिया होता है मेरे पास बारह, क्या होता है बारह, तो बारह को करोगे तो मेरे पास कितना आ गया भाई, चार तिया बारह है, तो four x minus three x minus three बराबर जीरो। फोर एक्स कॉमन लोगे तो क्या बचेगा, x plus one, minus three common लोगे तो क्या बचेगा, एक्स प्लस वन बराबर जीरो, ये बचेगा मेरे पास। ये मेरे पास आ गया क्या, फोर एक्स माइनस थ्री एक ब्रैकेट में, एक्स प्लस वन एक ब्रैकेट में, ठीक है। तो फोर एक्स माइनस थ्री बराबर हो गया जीरो, तो एक्स बराबर आ गया थ्री बाई फोर और एक्स बराबर आ गया मेरे पास माइनस वन, तो एक तो ऑलरेडी माइनस वन है, तो दूसरा क्या होगा three by four, option number C. Clear, I hope इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अगला question, for what value of k the roots of equation be in the ratio this. तो ये भी तुम्हें क्या करना है, तुम्हें ही करना है या फिर मैं कर दूं, ठीक है चलो मैं कर देता हूं। तो ये मेरे पास क्या गया, टू एम बोल देता हूँ और इसे मैं बोल देता हूँ थ्री एम। तो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, माइनस बी अपॉन ए, यानी माइनस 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 क्या हो गया, प्लस फाइव अपॉन के आ गया। अल्फा इंटू बीटा क्या हो गया, सी अपॉन ए, कितना हो गया सिक्स अपॉन के, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मेरे पास होगा पाँच एम के बराबर, किसके बराबर होगा, पाँच एम के बराबर, और ये मेरे पास कितना होगा, तीन दूनी छः एम स्क्वायर, ठीक है। तो पाँच से पाँच कैंसिल आउट, छः से छः कैंसिल आउट, तो one upon k is equal to मेरे पास है एम। तो एम की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ भाई, एम की जगह क्या लिख सकता हूँ मैं, वन अपॉन के, तो one upon k is equal to मेरे पास हो गया वन अपॉन के स्क्वायर, तो के की वैल्यू आ गई वन, कितनी आ गई वन, ठीक है, क्लियर हुई बात, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, क्लियर हुई बात, आई होप इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चंस की तरफ, ठीक है, ध्यान देना। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे क्या है, फोर्टी नंबर एट, ये मेरे पास दे रखा है, the sum of the roots of equation is zero, what is the product of the roots of the equation. कोई नहीं, आसान सा है, कर लेते हैं। क्या लिखा हुआ है मेरे पास, इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो आएगा x प्लस बी एक ब्रैकेट में, x प्लस ए एक ब्रैकेट में, नीचे आएगा मेरे पास एक्स स्क्वायर ब्रैकेट में a plus b into x और प्लस मेरे पास आ जाएगा a b is equal to one upon c, ठीक है। तो ये मेरे पास एक्स एक्स क्या हो गया, टू एक्स, तो टू एक्स सी हो जाएगा, ए बी है ना, तो मेरे पास क्या आएगा a, A, A C plus A B बराबर मेरे पास क्या आ गया, इसको देख लो, ये मेरे पास क्या आ गया <coughs> देखो यहाँ तक बात क्लियर है। तो ये मेरे पास आ गया x square a plus b into x plus a b, तो एक्स वाला टर्म एक साथ ले लोगे तो मैं इसको इस साइड ले जाऊंगा, तो ये बनेगा x square plus a plus b इसमें क्या कॉमन है, टू सी है, तो माइनस टू सी ब्रैकेट में आ गया एक्स, और ये मेरे पास क्या बना, प्लस ए बी, ठीक है, minus A C minus A B is equal to zero, ठीक है, ये मेरे पास बन चुका है, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। ये मेरे पास है सम ऑफ रूट्स, ये मेरे पास क्या है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ठीक है ना। क्या बोला गया, if the sum of roots is zero, तो कहने का मतलब क्या है, a plus B minus C is two C बराबर जीरो है, तो ए प्लस बी के बराबर किसके है, टू सी के है। तो हमको क्या चेक निकालना है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, यानी हमको निकालना है A B minus A C minus A B, ये निकालना है हमको, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें चाहिए क्या, देखो यहाँ तक बात क्लियर हुई, अब हमें ये निकालना है, तो इसमें तो स्पेस नहीं है, मैं एक प्ले, आ, ले ले रहा हूँ क्या, A B minus A C minus A, अरे ए बी ए बी कैसे आ गया, कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है। देखो ध्यान देना, मेरे पास क्या बी सी और ए सी है, ये बी सी हो जाएगा बाबू भैया, ये क्या होगा, बी सी हो जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं, ठीक है, कितना है बी सी। यहां तक बात क्लियर हुई, I hope इतनी बात क्लियर हो गई होगी। हमें क्या निकालना है, A B minus A C minus B C, हमें ये निकालना है, ठीक है। अब ध्यान देना, यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करूँ तो ये मेरे पास है ए बी, मैं यहाँ से कॉमन ले लेता हूँ क्या, सी, सी अगर मैंने कॉमन लिया तो यहाँ पर मेरे पास क्या बचा, ए प्लस बी, और तुम्हें मैंने अभी दिखाया है ए प्लस बी किसके बराबर है, टू सी के, तो सी बराबर क्या हो जाएगा, A plus B by two, यही बात है। तो सी की जगह हम क्या रखेंगे, B plus C by A plus B by two, तो A B minus A plus B, A plus B upon में क्या आ गया भाई, टू आ गया। तो मेरे पास क्या बन गया, twice of A B minus A square minus B square, यही बात होगी ना, minus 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 two A B, ठीक है, अपॉन में टू, ये से ये कैंसिल आउट हो गया, कितना आ गया मेरे पास आंसर, माइनस का A square plus B square by two. This is the product of roots, ठीक है। तो कौन सा है मेरे पास, ध्यान देना, देखो ध्यान देना, इन्होंने ऑप्शन गड़बड़ लिखे हैं क्या, देखो फिर से करते हैं, देख लेते हैं क्या गड़बड़ की हमने, कोई गड़बड़ तो की नहीं है हमने। क्या लिखा है, माइनस का A square plus B square, यही तो आएगा, ये टू ए बी इधर चला गया भाई, A square plus B square, A square plus B का होल स्क्वायर करोगे तो अंदर जाएगा तो यही हो जाएगा, तो ये से ये कैंसिल आउट हो गया। तो देखो भाई ध्यान देना, हमारा आंसर क्या होगा भाई, ध्यान देना, यहाँ पे माइनस लगा दो, यही आंसर है, ठीक है। हमारा क्या आंसर है, यही आंसर है। क्लियर हुई बात, I hope इतनी बात क्लियर है सभी को, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं आई, I hope आपको ये बात समझ में आई होगी।
तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पे क्या है, what is the root of the equation this. अब देखो यहां पर मेरे पास क्या लिखा हुआ है, log base 10 this this this, है ना। तो भाई देखो यहां पर हम क्या करेंगे, ध्यान देना, इसकी वैल्यू ये क्वेश्चन मार्क ऐसे लगा हुआ है, ठीक है, ये है। तो हमें यहाँ पे बात करनी है, इसके रूट्स निकालने हैं। तो भाई ध्यान देना, अगर मैं तुम्हें बताऊं, कभी भी मेरे पास लिखा हुआ है टू की पावर फाइव, कितना होता है मेरे पास, बत्तीस होता है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं इसको लॉग के फॉर्मेट में लिखूं तो मैं इसको लिखूंगा लॉग थर्टी टू। भाई ध्यान देना, अगर मेरी बात को सुनो, इस वाली पार्ट, इसको हम क्या कहते हैं भाई, बेस, ठीक है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सपोनेंट या पावर, जो भी आप बोलना चाहें, एक्सपोनेंट। और ये मेरे पास क्या है, वैल्यू, क्या है, वैल्यू। तो कहने का मतलब क्या, अगर इसको लॉग के फॉर्मेट में लिखा जाएगा तो क्या होगा, लॉग बेस टू वैल्यू थर्टी टू किसके बराबर, फाइव के बराबर। बात समझ में आएगी नहीं? तो सेम चीज हम यहां पर करने वाले हैं, ध्यान देना। ये मेरे पास कुछ दे रखा है, तो इसको अगर मैं इस फॉर्मूले में लिखूंगा तो ये हो जाएगा x square minus six x plus forty five किसके बराबर, टेन की पावर टू। क्लियर हुई बात? किसके बराबर होगा, टेन की पावर टू के। तो अब इसको जब सॉल्व करूंगा मैं तो x square minus six x plus forty five किसके बराबर होगा, हंड्रेड के। तो ये हो गया x square minus six x plus forty five minus hundred is equal to zero हो गया। तो ये मेरे पास क्या बना, x square minus six x minus fifty five is equal to zero. तो ये मेरे पास क्या होगा भाई बताना, पचपन के फैक्टर करने हैं तो ग्यारह पच्चीस पचपन होता है, ग्यारह x plus five x minus fifty five बराबर जीरो। तो एक बार x बराबर मेरे पास आ गया ग्यारह और एक बार x बराबर आ गया माइनस फाइव, ठीक है, eleven comma minus five is the right answer, option number C. देख के घबराना बिल्कुल नहीं है, नहीं है, नहीं है। चलो बढ़ते हैं आगे। देखो, when the roots of quadratic equation are negative of reciprocals of each other then which of the following is correct. ठीक है ना, क्या दे रखा है, रूट्स क्या है, नेगेटिव है और वो रेसिप्रोकल है, तो माइनस अल्फा और माइनस वन अपॉन अल्फा दे रखा है। तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, वही चीज करो, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स लगाना होता है जब कभी मेरे पास इक्वल दिया हो, रेसिप्रोकल दिया हो, तो minus alpha is equal to क्या होता है, c upon a, c upon a, ये से ए कैंसिल, अल्फा से अल्फा कैंसिल, तो ए बराबर आ गया c, option number C. Clear? आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 51, ठीक है, लिखा है r is a non zero real number such that r की पावर 75 बड़ा है, r की पावर 75 बड़ा है किससे, r की पावर 95 से, ओहो 90 से, ऐसे कैसे हो गया, ऐसे कैसे हो गया, तो ऐसे कैसे होगा मैं बताता हूं, ध्यान देना। सिंपल सी चीज है, क्या है, अगर मैं बोलूं दो की पावर तीन, ऐसे मैं बोल देता हूं, चलो चार की पावर दो, ठीक है ना, चार की पावर दो या सॉरी दो की पावर तीन ले लेता हूं, दो की पावर तीन ले लेता हूं और दो की पावर पांच ले लेता हूं, कौन बड़ा होगा, आप कहोगे ये बड़ा होगा।
बिल्कुल सही बात है। लेकिन लेकिन आप मैं मैं आपसे कहूं मेरे पास एक बटे दो लिखा है और एक बटे चार लिखा है, कौन बड़ा होगा? या फिर मैं बोलूं दो लिखा है चार, तो आप बोलोगे ये चार बड़ा है, लेकिन इस केस में कौन बड़ा है? ये बड़ा है। तो कहने का मतलब क्या है, अगर मैं इसकी बात करूंगा तो इस साइन को मुझे उल्टा करना है, तो मुझे क्या करना होगा, इसका रेसिप्रोकल करना होगा। यहां पर अब कौन बड़ा होगा भाई, ये वाली वैल्यू बड़ी होगी ना। तो कहने का मतलब क्या है, x जो है यहां पर जो r है वो जीरो से तो बड़ा होना चाहिए। क्या होना चाहिए? जीरो से तो ये बड़ा होना चाहिए, लेकिन क्या होना चाहिए, फ्रैक्शन में होना चाहिए, यानी वन से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। क्लियर है बात? यहां पे बात समझ में आई। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर हो गया करेक्ट करेक्ट करेक्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं 52। ठीक है, मेरे पास लिखा है the value of y which satisfy the equation may be found by solving which of the following equations. ठीक है, तो अब देखो मेरी बात को सुनो, क्या दे रखा है मेरे पास। अब यहां से हम क्या करेंगे, यहां से x की वैल्यू निकालेंगे और x की वैल्यू निकालकर हम इस वाले इक्वेशन में क्या कर देंगे, पुट कर देंगे। तो ये मेरे पास है 2x plus y is equal to three है, तो यहां से हमें y आ, क्या निकालना है, x। तो 2x सॉरी ये प्लस थ्री है, सॉरी शक्तिमान। तो 2x बराबर कितना आ गया, minus y minus three, x बराबर कितना आ गया, minus y minus three upon में कितना आ गया, टू। इतनी बात क्लियर हुई। अब तुम्हें क्या करना है, अब इसको इसमें रख देना है। तो this is the task, this is the task. ठीक है, तो अब टास्क को हम परफॉर्म करेंगे तो x बराबर आ गया minus y plus three upon में कितना आ गया, टू। इतनी बात समझ में आई, इतनी बात क्लियर हुई। अब हम इसको परफॉर्म करने जा रहे हैं, तो परफॉर्म करेंगे तो कैसे करेंगे, ध्यान देना ध्यान देना ध्यान देना ध्यान देना ध्यान देना। ठीक है, तो हम रखेंगे टू, x की जगह रखेंगे माइनस, तो माइनस हो जाएगा प्लस, तो ये मेरे पास हो गया y प्लस थ्री का स्क्वायर, तो मैं लिखूंगा y स्क्वायर प्लस नाइन और तीन दूनी तीन दूनी छः, छः, छः वाई। ठीक है, अपॉन में कितना आ गया, दो की पावर, दो का स्क्वायर हो गया चार। ठीक है, प्लस सिक्स, प्लस को हम कर देंगे माइनस, ये हो गया माइनस का सिक्स, और ये मेरे पास हो जाएगा y प्लस थ्री अपॉन में कितना टू, प्लस फाइव वाई तो रहेगा ही रहेगा, प्लस वन भी रहेगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। तो अब दो बनाना है तो हम इसको दो से कट देंगे, कट, तो मेरे पास हो जाएगा y square plus nine plus six y, ठीक है, माइनस सिक्स वाई प्लस छः तिया होगा अट्ठारह और दो एलसीएम लिया तो हो गया दस वाई प्लस कितना आ गया दो, अपॉन में कितना आ गया टू। इतनी बात समझ में आई, इतनी बात समझ में, टू गया तो जीरो हो गया, तो मेरे पास यहाँ पे क्या बचा, वाई स्क्वायर बचा। ठीक है, ये तो ये कैंसिल आउट हो गया, क्लियर हुई बात, कैंसिल आउट हो गया, प्लस मेरे पास आ गया दस वाई, कितना आ गया दस वाई, और नौ और सात हो गया, नौ और दो कितना हो गया ग्यारह, माइनस अट्ठारह प्लस ग्यारह कितना गया, माइनस का सात बराबर जीरो। यही मेरे पास क्या बनेगी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। क्या बनेगी, यही मेरे पास बनेगी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जो कि है मेरे पास क्या, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर बात, आई होप इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 52।
लिखा है if the roots of the equation are equal then what the value of m. कोई नहीं, कर लेते हैं, ठीक है। जब रूट्स इक्वल होते हैं तो बी स्क्वायर किसके बराबर होता है, फोर ए सी के बराबर होता है। तो पहले तो इसको फॉर्मेट में ही चेंज कर लेना, a square a x square plus b x plus c के फॉर्म में ही चेंज कर ले पहले से हम। तो हम कैसे करेंगे, तो मेरे पास हो जाएगा x square minus x plus minus m फिर माइनस वन, ठीक है, और ये एम इधर मल्टीप्लाई हो गया। इसी तरह यहाँ पे एक्स होगा, ये मेरे पास हो जाएगा x m minus x minus m plus one, ठीक है। प्रोडक्ट कर देंगे तो एम एक्स स्क्वायर, ठीक है, minus m x minus m square minus m, है ना, तो हो जाएगा x square m minus x square minus x m plus x, ठीक है। तो माइनस एक्स एम और प्लस एक्स एम कट गया, है ना, क्लियर। और <clears throat> m x square m x square और एम एक्स स्क्वायर ये भी हो गया कैंसिल आउट। बच्चा कौन है मेरे पास, कौन बचा है, minus m square minus m is equals to मेरे पास बचा है माइनस का एक्स स्क्वायर, क्या बचा है, माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस बचा है मेरे पास एक्स। इसको हम इधर ले आएँगे तो ये हो जाएगा x square minus x minus m m plus one, ये मेरे पास बन गया क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है ना। तो हमें क्या चाहिए, what is the value of m, क्या चाहिए हमको, वैल्यू ऑफ एम। इतनी बात क्लियर हुई, आई होप आपको इतनी बात क्लियर हो गई होगी, इतनी बात क्लियर हो गई। What is the value of m, तो वैल्यू ऑफ हम एम कैसे निकालेंगे, कैसे, b square is equal to हम कर देंगे फोर ए सी, ठीक है ना, क्या कर देंगे, b square is equal to four a c. तो बी है मेरे पास माइनस वन, ठीक है, फोर लिखा, ए है मेरे पास वन और सी है मेरे पास क्या, माइनस का एम एम प्लस वन, ठीक है। इतनी तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है भाई, इतनी बात क्लियर है, ठीक है। अब ध्यान देना यहाँ पे ये स्क्वायर है मेरे पास, क्या है, स्क्वायर है, तो ये वन हो गया, तो ये हो गया वन बाई फोर, और ये मेरे पास क्या बचा भाई, केवल minus m plus m plus one, ठीक है। अब इसको हमको सॉल्व करना है, यहां तक बात समझ में आई आपको, इसको अगर सॉल्व करेंगे यहां तक बात क्लियर हुई, ये इधर आ गया, ये इधर आ गया, ठीक है। अब हमें इसे सॉल्व करना है, दिस इज द टास्क, क्या, दिस इज द टास्क, ठीक है ना, <laughs> रूट्स आर इक्वल। अब दिस इज द टास्क, अब इसको हमें सॉल्व करना है। इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखो ये मेरे पास था वन इज इक्वल टू मेरे पास था क्या, माइनस फोर एम और मेरे पास था एम प्लस वन। अब मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो माइनस वन मैं इधर लिख गया, तो ये मेरे पास हो गया फोर एम स्क्वायर, क्या हो गया, four m square plus four m, और ये माइनस को इधर ले लिया तो मेरे पास हो गया प्लस का one is equal to zero, ठीक है। तो जो भी रूट्स आएगा वो मैं कैसा आने वाला है, माइनस में आने वाला है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो मेरे पास फॉर्मूला है ये टू एम स्क्वायर प्लस ये मेरे पास क्या बन जाएगा भाई, ध्यान देना, two into two m into one plus one का whole square is equal to zero. तो मेरे पास फॉर्मूला बन गया टू एम plus one का होल स्क्वायर, जो कि किसके बराबर है, जीरो के। तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, टू एम प्लस वन बराबर जीरो, तो एम की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, माइनस का वन बाई टू। एम की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, माइनस का वन बाई टू, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर हो गया है करेक्ट। क्लियर हुई बात, ऑप्शन डी हो गया है करेक्ट। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है मेरे पास, what is the ratio of the sum of square of to the roots of the product. ये तुम खुद करोगे, बड़ा आसान सा है, कर लोगे भाई। तुम्हें अल्फा प्लस बीटा निकालना है और अल्फा इंटू बीटा निकालना है, तो दिस इज योर होमवर्क। क्या होमवर्क, मेरी राइटिंग अच्छी है ना? देखो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लिखा, if the product of the roots is seven for a fixed k then what is the nature of root. ठीक है ना भाई, क्या बोला गया है, if the product of root of x square minus this is equal to zero is seven, ठीक है ना, देन फिक्स्ड, ठीक है, is a fixed for k, then what is the nature of roots. Roots हमारे पास कैसे हैं? तो भाई सबसे पहली चीज तो अगर मैं बात करूँ, ये मेरे पास क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ से अगर हमने कॉमन लिया तो मेरे पास क्या बचा, three k plus two k square, sorry minus two k square into x minus one is equal to zero. ठीक है, तो हमसे प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की बात की है, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होता है, सी अपॉन ए होता है। ठीक है ना, क्या होता है, सी अपॉन ए। तो अल्फा इंटू बीटा मेरे पास क्या है, सी अपॉन ए, तो माइनस वन, और अल्फा प्लस बीटा क्या है मेरे पास यहाँ पर, ये मेरे पास है कितना, ध्यान देना, three k minus two k square, ये है मेरे पास। ठीक है ना, ये मेरे पास है। अब हमें क्या चाहिए, इसके रूट्स कैसे होंगे, नेचर। तो भाई हम रूट्स निकाल लेते हैं, रूट्स हम देखो ध्यान नहीं करना, हम यहाँ पे डायरेक्टली निकाल लेते हैं। ठीक है, क्या करेंगे, डायरेक्टली निकाल लेंगे। तो हम निकालेंगे क्या, माइनस रूट्स निकालने से पहले अगर मैं बात करूँ नेचर ऑफ रूट्स निकालना हो तो आप हमेशा क्या चेक करो, b square minus four a c क्या रहा है, क्या under root b square minus four a c क्या रहा है। तो हम यही करने वाले हैं यहाँ पर। तो हम क्या करेंगे भाई, देखो बी मेरे पास क्या है, थ्री के, ठीक है, क्या है थ्री के, और सॉरी माइनस का, माइनस का थ्री के माइनस ऐसे लिख लेते हैं ना, बी क्या है मेरे पास, माइनस का three k plus two k square, ठीक है, इसका whole square minus four a है मेरे पास वन और सी है कितना मेरे पास माइनस वन। ठीक है, तो अगर मैं इसकी बात करूंगा तो ये जब मैं इसे सॉल्व करने वाला हूं, क्या लिखा हुआ है, if the product of roots of this is seven for a fixed k then what is the nature of roots. ठीक है ना, नेचर ऑफ रूट्स की बात की गई है, तो ध्यान दे लेना यहाँ पे हम क्या, ओहो दिमाग मेरा ज़्यादा तेज चल रहा है। देखो क्या करना है मैं बताता हूँ। देखो हमने क्वेश्चन ही <laughs> गड़बड़ लिखा है, ठीक है, हमने क्वेश्चन ही गड़बड़ लिखा है भाई। ये मेरे पास एक्स स्क्वायर है, ये मेरे पास है और ये मेरे पास ये दे रखा है। तो अल्फा इंटू बीटा दे रखा है क्या, टू के स्क्वायर माइनस वन, यानी ये सेवन के बराबर दे रखा है, यानी टू के स्क्वायर माइनस वन ये दे रखा है। तो इधर की मैं बात करूंगा तो मेरे पास टू के स्क्वायर बराबर आ गया एट, तो ये हो गया चार, तो के की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास दो।
के की वैल्यू कितनी आ गई, दो, या फिर प्लस माइनस दो बोल दो। तो अब हम क्या करेंगे, के की वैल्यू तो हमने निकाल ली ना, फर्जी में हम ज्यादा दिमाग लगा रहे हैं, तो के की वैल्यू हमने निकाली तो मेरे पास कितना हो गया, के मेरे पास कितना हो गया, दो दूनी चार, सॉरी तीन दूनी छः, तो यहाँ पे प्लस माइनस छः के आएगा, ठीक है, सॉरी के क्यों आएगा, सिक्स एक्स प्लस मेरे पास कितना हो जाएगा भाई, दो दूना चार, चार दूनी आठ, है ना, आठ में से एक गया कितना बचा, सात। ये मेरे पास क्या है, ये मेरे पास रूट्स है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। तो अगर मैं सात की बात करूंगा तो एक्स स्क्वायर प्लस मैंने लिया सिक्स एक्स प्लस सेवन बराबर जीरो, तो ये मेरे पास क्या बना, एक्स स्क्वायर प्लस क्या आ जाएगा भाई, आप धारा चार लगा दो डायरेक्टली, है ना, धारा चार लगा दो, माइनस बी हो जाएगा, तो plus minus six minus plus minus under root में क्या होगा, b square minus four a c, है ना, क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर, बी मेरे पास कितना है छत्तीस, माइनस फोर, ए कितना है मेरे पास वन और सी कितना है मेरे पास सात, तो सात चौक अट्ठाईस हो गया और ये छत्तीस हो गया, छत्तीस में से अट्ठाईस घटो तो मेरे पास कितना आ गया आठ, और आठ क्या होता है टू रूट टू, और ये टू रूट टू कैसा नंबर है, इरेशनल है, कैसा नंबर है, इरेशनल। तो जो भी आंसर आएगा, जो भी रूट्स आएंगे वो कैसे होंगे, इरेशनल होंगे। जो भी रूट्स निकल के आएंगे वो कैसे होंगे मेरे पास, इरेशनल होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 56 क्या लिखा हुआ है मेरे पास, which one of the following is quadratic equation whose roots are reciprocal of the roots of quadratic equation. तो कभी भी इस तरह का है तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको रेसिप्रोकल कर दो, तो ये कितना हो गया भाई, one upon x square minus three upon x minus four is equal to zero. अब इसे सॉल्व कर लो, ठीक है ना, अब इसे सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। तो ये मेरे पास कितना आ गया, टू माइनस थ्री एक्स, है ना, minus three x minus four x square is equal to zero, यानी ये मेरे पास क्या हो गया, four x square plus three x minus two is equal to zero, ठीक है, four x square plus three x minus two is equal to zero, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पर हो गया है करेक्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 57, ठीक है ना, what is the magnitude of the difference of the roots. तो हमें डिफरेंस ऑफ रूट निकालना है, तो अल्फा प्लस बीटा तो मेरे पास क्या आएगा, ए आ जाएगा, अल्फा इंटू बीटा मेरे पास क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, ठीक है। हमें क्या निकालना है, alpha into beta, alpha minus beta, alpha minus beta का होल स्क्वायर क्या होगा, अल्फा स्क्वायर, ऐसे लिख सकते हैं भाई, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four alpha beta, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। तो अल्फा प्लस बीटा मेरे पास है ए, तो ये हो गया a square minus four alpha into beta कितना है मेरे पास बी, और हमें चाहिए इसका स्क्वायर, तो हमें चाहिए अल्फा माइनस बीटा, तो मेरे पास आ गया अंडर रूट में a square minus four b, कितना आ गया अंडर रूट में a square minus four b, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर हो गया करेक्ट। क्लियर हुई बात? ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए हमारा हो गया यहाँ पर करेक्ट। क्लियर हुई बात? आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास 58, तो इस तरह का क्वेश्चन तो मैंने अभी तुम्हें बताया है, इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको बताया है, तो ये आपको खुद करना है, यानी this is also your होमवर्क। क्या है ये? This is your also your homework, ठीक है ना। तो ये जो हमने बात की है आज, हमने बात की है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की, जो कि हमारे Algebra में क्वाड्रेटिक इक्वेशन से पूछे गए हैं, ठीक है, बात समझ में आई। तो Algebra को हम यहीं पे क्या करेंगे, विराम देंगे और हम बढ़ेंगे फिर अगले टॉपिक की तरफ, ठीक है, क्लियर है। तो आज की सेवा, I hope आपको आज का सेशन पसंद आया होगा, ठीक है। हमने प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन काफी सारा किया है, ठीक है। तो आज की सेवा हम यहीं पे क्या करेंगे, समाप्त। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।